अब हमें ये भी पता है कि कैरियोकाइनेसिस किसने में डिवाइड होता है, चार में, ठीक है। कौन कौन से? प्रोफेज, वही सीक्वेंस, क्योंकि CELL CYCLE एक सीक्वेंशियल इवेंट है। मेटाफेज आ जाएगा, सबसे पहले मिलेंगे प्रोफेज 1 से, ठीक है। प्रोफेज 1 के बाद किसमें आएंगे बच्चों? मेटाफेज 1 में। ये एक सेल है, ठीक है, एक सेल है। सबसे पहले सेल अपने आप को प्रिपेयर करेगा। अच्छा, उससे पहले एक चीज लिखते हैं यार, हमें पता है एक डिप्लॉयड सेल कैसा होता है। मान लो ये क्रोमोसोम 1 है, तो यहाँ पर भी देखो तुम्हें एक शेप स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। ये देखो, ये एक शेप स्ट्रक्चर, ये देखो, ये एक shape structure.
Hello students, welcome to the lecture number 3 of cell cycle and cell division. अभी तक बच्चों हमने जो रफ्तार पकड़ी थी, हमने वहां माइटोसिस तक पढ़ लिया है। माइटोसिस में हमने पढ़ा था बच्चों that is divided into karyokinesis and cytokinesis, और कैरियोकाइनेसिस फर्दर डिवाइडेड होता है into following 4 stages, that was prophase, metaphase, anaphase and telophase. और हमने प्रॉपर वीडियोस के साथ एनिमेशन देखी थी कि किस तरीके से क्रोमोसोम या सेल अपना रूप चेंज कर रहा था, है ना। याद करो हमने पढ़ा था कि हम डिवीजन वाले फेज को ड्रामेटिक फेज बोलते हैं क्योंकि वो तुरंत से अपने रूप को, कभी आप देखोगे क्रोमोसोम्स बीच में होते हैं, कभी आप देखोगे क्रोमोसोम्स पोल पर पहुंच जाते हैं, कभी आप देखोगे तो क्रोमोसोम जो पोल्स पर पहुंचे हुए हैं वो अपनी आइडेंटिटी लूज कर देते हैं, एज कि सेल कोई ड्रामा परफॉर्म कर रहा है, क्रोमोसोम्स कोई ड्रामा परफॉर्म कर रहे हैं। इसीलिए बच्चों हमने पढ़ा था कि माइटोसिस या एम फेज और division phase is said to be a dramatic phase. तो अभी तक बच्चों हमने सिर्फ एक ही डिवीजन फेज कंप्लीट किया है, that was mitosis. आज जो हम डिवीजन कंप्लीट करेंगे बच्चों, that is Meiosis. तो इस Lecture में बच्चों हम देखेंगे that how Meiosis is different from the mitosis. और हमने ये भी पढ़ा था बच्चों कि माइटोसिस के बहुत सारे नाम होते हैं। पहली बात तो अकरेंस के बेसिस पे पढ़ा था कि जहां पर वो अकर होते हैं, जैसे generally they occur in somatic cell, जो हमारी बॉडी सेल होती है, that is why mitosis को हम क्या बोलते हैं बच्चों, सोमैटिक Cell Division. फिर हमने पढ़ा था कि माइटोसिस में जो क्रोमोसोम नंबर होता है पेरेंट का, डिवीजन के बाद भी वो क्रोमोसोम नंबर सेम रहता है। सो फॉर this reason हमने ये भी पढ़ा था बच्चों कि माइटोसिस को क्या बोलते हैं, इक्वेशनल डिवीजन। तो हमने माइटोसिस को थोड़ा सा ब्रीफ में रिवाइज भी कर लिया। अच्छा, मैम ने एक होमवर्क भी दिया था पिछले Lecture में, जो आपको ढूंढना था, पहचानना था। दो डायग्राम्स दिए हुए थे ए एंड बी, और आपको पहचानना था वो कौन सी स्टेज को डिनोट करते हैं। तो याद करो यार, एनसीईआरटी पिक्चर है, पहला जो डायग्राम था उसमें क्रोमोसोम्स सेपरेट हो चुके थे और पोल्स पे तुम्हें दिखाई दे रहे हैं। अब तुम सोच रहे हो कि पोल्स पे दिखाई दे रहे तो टेलोफेज मार्क करते हैं, एनाफेज मार्क करते हैं, या टेलोफेज में कॉन्ट्रैक्टाइल रिंग भी बन जाती है, फरो फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाता है। बट जो डायग्राम हमने पिछले Lecture में देखा तो उसमें फरो फॉर्मेशन नहीं हुआ था, सिर्फ क्रोमोसोम्स की सेपरेशन हुई थी। तो कौन सा स्टेज हो जाएगा, एनाफेज, है ना। और जो दूसरा वाला था आपको पता होगा, है ना, that was a simple prophase. Yes, तो स्टार्ट करते हैं बच्चों आज का Lecture हम। तो आज के Lecture में हम पढ़ेंगे बच्चों डिवीजन, that is Meiosis.
अच्छा, कोई भी डिवीजन हो बच्चों, चाहे माइटोसिस हो चाहे Meiosis हो, cell has to prepare itself, है ना। दैट मींस जब हमने देखा था कि माइटोसिस हुई थी तो माइटोसिस से पहले भी सेल को क्या करना पड़ा था, सेल को करना पड़ा था प्रिपेयर, और प्रिपेयर करने के लिए वो कहाँ घुसा था, इंटरफेज में घुसा था। तो होगा क्या, अगर यहाँ पे भी एक सेल को डिवाइड करना है through meiosis, meiosis is what, meiosis is also M phase, it is also a division phase. तो कैसे करेगा सेल, सबसे पहले अपने आप को इंटरफेज में ही लाएगा। इंटरफेज डिवाइडेड होता है बच्चों जी वन में, एस में और जी टू में। तो सबसे पहले वो जी वन में जाएगा, सेल और न्यूक्लियस के साइज को ग्रो करेगा। एस में क्या करेगा, डीएनए का रेप्लिकेशन करेगा, हिस्टोन बनाएगा, सेंट्रियोल को डुप्लीकेट करेगा। उसके बाद जी टू में आएगा, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, गोल्जी का डुप्लीकेशन होगा, स्पिंडल फाइबर बनेंगे, आरएनए और प्रोटीन बनेगा, वो सारी चीजें बनेंगी जो हमें एम फेज के लिए चाहिए। बट यहाँ पर अब ये एम फेज बच्चों माइटोसिस नहीं है, यहाँ पर अब जो हम ये एम फेज पढ़ने वाले हैं that is what, that is meiosis. This is the difference. Interphase तो हमने जैसे वहां पर पढ़ी थी, यहाँ पर भी बच्चों इंटरफेज, चाहे तुम जी वन की बात करो, एस की बात करो, जी टू की बात करो, वैसे ही चलेगा। हमने ओवरऑल पढ़ा था कि इंटरफेज 95% लेता है cell cycle ड्यूरेशन का, तो अगर Meiosis भी चलेगी बच्चों तो इंटरफेज वही अपना 95% ऑफ द cell cycle duration ही लेगा, और एक डिवीजन फेज कितना लेगा, एक डिवीजन फेज 5% लेगा, ठीक है। तो ये हो गया थोड़ा बहुत रिवीजन। अब हम बात करते हैं बच्चों ये Meiosis एक्चुअली है क्या। तो सबसे पहले Meiosis का जो टर्म है, ये टर्म किसने दिया था, जो साइंटिस्ट का नाम है that is Farmer and Murray. और Meiosis में एक वर्ड आ रहा है, कौन सा बच्चों, मियो। इस मियो वर्ड का मतलब क्या होता है, मियो वर्ड का मतलब होता है कम करना, टू लेसन, लेसन मतलब कम करना। तो यहाँ पर हम किस चीज के कम करने की बात कर रहे हैं? अगर मैं आपको इसको कंपेयर करूं माइटोसिस से, तो हमने वहां पर देखा था बच्चों कि माइटोसिस में कोई भी चीज कम नहीं होती with respect to parent cell, ना क्रोमोसोम नंबर ना डीएनए का कंटेंट। बट यहाँ पर जब आप पूरी Meiosis पढ़ोगे तो देखोगे क्रोमोसोम नंबर भी आधा हो जाता है और कंटेंट भी आधा हो गया है ना। तो उसका मतलब क्या है, घटा रहे हैं ना, कम कर रहे हैं ना, इसीलिए हमने यहाँ से मियो का वर्ड क्या समझा, to lessen. And for this reason हम Meiosis को ओवरऑल और क्या बोलते हैं बच्चों, हम Meiosis को ओवरऑल रिडक्शनल डिवीजन भी बोलते हैं। इसका प्रूफ भी है हमारे पास, जब हम Lecture में प्रोसीड करेंगे तो I will show you the proof as well.
है ना। जैसे हम अपनी बात करें, हमने पढ़ा था माइटोसिस चलती बॉडी सेल में, बट हमारे में जो हम ग्रो किए हैं बच्चों, ग्रो किस वजह से किए हैं हम? माइटोसिस की वजह से। बट हमारे अंदर जो गेमीट्स बनते हैं, ठीक है, what we are, we are sexually reproducing organism, है ना। हम अपना एग्जाम्पल लेते हैं, थोड़ा इजी हो जाता है। We are what, we are sexually reproducing organism. और जितने भी सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म होते हैं बच्चों, जब वो गेमीट्स बनाते हैं तो गेमीट्स हमेशा बनता है with the help of meiosis. जैसे ह्यूमन मेल में जो गेमीट बनता है उसका नाम होता है क्या बच्चों? जैसे नॉर्मली अगर मैं आपको बात करूं, if I talk about human male, ऐसे समझेंगे इसको, ह्यूमन मेल, है ना। ह्यूमन मेल क्या है? ह्यूमन मेल डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है, क्योंकि इंसान है और इंसान क्या होते हैं? डिप्लॉयड। हमने डिप्लॉयड का भी मतलब समझा था कि डिप्लॉयड में हर एक क्रोमोसोम सेट्स में मौजूद है, है ना। हमारे पास इसीलिए तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं that we have 23 pairs of chromosome. जो 23 क्रोमोसोम्स हैं वो जोड़े में है, वो सेट्स में है, इसलिए हम उसको क्या बोलते हैं बच्चों? डिप्लॉयड। सो हम क्या है? एक डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म। और हमने ये भी पढ़ा था कि एक डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म को बाय कन्वेंशन क्या लिखते हैं? टू एन टू सी। अगर हम अपने क्रोमोसोम नंबर की बात करें, अगर हम डिप्लॉयड है तो हमारा क्रोमोसोम नंबर क्या है? 46। यहाँ पर मैंने n is equals to 46 नहीं लिखा, मैंने two n is equals to 46 लिखा है, क्योंकि 46 जो क्रोमोसोम है they are present in the form of pairs, ठीक है। और बाय कन्वेंशन में एक डिप्लॉयड सेल को लिखते हैं टू एन टू सी। अब ह्यूमन मेल में जब स्पर्म बनता है बच्चों, जब स्पर्म बनता है तो एक प्रोसेस चलती है, फॉर्मेशन ऑफ स्पर्म को क्या बोलते हैं? स्पर्मेटोजेनेसिस। तो आप ये सब ज़ूलॉजी में ह्यूमन रिप्रोडक्शन में पढ़ोगे, ठीक है। तो स्पर्मेटोजेनेसिस जब होता है, जब स्पर्म बनती है बच्चों, तो चलता क्या है? Meiosis. तो देखो हमारे शरीर में Meiosis चला, हम सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म है, हमारे शरीर में Meiosis चला। क्यों चल रहा है meiosis? During the formation of gamete. कौन सा गेमीट बन रहा है बच्चों? Male gamete. और मेल गेमीट का नाम क्या होता है हमारे में? स्पर्म। और अभी हमने पढ़ा कि Meiosis रिडक्शनल डिवीजन होता है, हाफ कर देता है क्रोमोसोम नंबर, तो हाफ करके कितना देगा? N is equals to 23, ठीक है। तो यहाँ पर तो हमने सिर्फ ये पढ़ा है कि हाफ करने के बाद तुम्हें रिजल्ट क्या मिल रहा है, या हमने ये पढ़ा है कि हमारे में Meiosis कहाँ चलती है with respect to human male. Similarly अगर मैं आपको समझाऊं with respect to human female, तो ह्यूमन फीमेल भी क्या है? ह्यूमन है। और ह्यूमन होंगे बच्चों तो हमारे पास भी कितने हैं? Two n is equals to forty six, है ना। डिफरेंस कहाँ होता है? सेक्स क्रोमोसोम में होता है। हमारे पास एक्स एक्स होता है, मेल के पास एक्स वाई होता है, ठीक है। ह्यूमन फीमेल भी क्या है? डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है, इसीलिए मैंने two n is equals to forty six लिखा है। बाय डिफॉल्ट डिप्लॉयड सेल को हम लिखते कैसे हैं? टू एन टू सी से। जिस प्रकार से इनमें गेमीट फॉर्मेशन के टाइम Meiosis होती है, उसी प्रकार से बच्चों ह्यूमन फीमेल में भी Meiosis होती है। क्या बनाने के लिए? ओवा बनाने के लिए। उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? ऊजेनेसिस बोलते हैं। जेनेसिस का मतलब फॉर्मेशन, ऊ का मतलब ओवम, ठीक है। तो इस दौरान भी Meiosis चलेगी। तो Meiosis जब चल जाएगी हमारे केस में, तब हमें जाकर के अपने शरीर के अंदर मिलते हैं बहुत सारे फीमेल गैमीट, जिसको हम क्या बोलते हैं? एग बोलते हैं। और you can directly call it to be ova. क्योंकि फीमेल गैमीट, गैमीट वर्ड लग गया, या तुम कह लो एग और ovum, they are the result of which cell, they are the result of which division? Meiosis. और Meiosis हमेशा आधा करा देता है, तो आधा करा के तुम्हें क्या मिलेगा बच्चों? एन। तो 46 का आधा क्या होता है? 23, ठीक है। तो आपको यहां से प्रूफ भी मिल रहा है that after meiosis the chromosome number is reduced to half, that is why meiosis is said to be reductional division. या तुम ये भी कह सकते हो कि Meiosis हमेशा एक डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म में होगी। लिखते हैं Meiosis अकर, हमेशा बच्चों याद रखना, it always occur in diploid cells only. Meiosis can never happen in haploid cell. दिमाग में चमका लो यह बात, ठीक है, इन डिप्लॉयड सेल्स ओनली। और डिप्लॉयड सेल्स में होने के बाद ये कौन सी सेल बना रही है? It result in formation of, it result in formation of haploid cell. It result in formation of haploid cell. मतलब टू एन टू सी वाले सेल में चलेगी और टू एन टू सी वाले सेल में चलने के बाद जो रिजल्टेंट तुम्हें मिलकर के आएगा वो क्या मिलेगा? एन सी। इसका भी प्रूफ मिलेगा हमें, ठीक है। अभी तो हमें सब समझ रहे हैं, ठीक है। तो यहां से हमने समझा कि Meiosis अकर कहाँ होती है? Always in diploid cell, haploid cell में नहीं चलेगी, ठीक है। Meiosis के वजह से एज अ रिजल्ट तुम्हें हैप्लॉइड सेल मिलते हैं। और चाहे कोई भी डिवीजन हो बच्चों, Meiosis भी करना है एक पर्टिकुलर सेल को, तो वो इंटरफेस से अपने आप को प्रिपेयर करते हुए घुसती है Meiosis में। क्लियर हो गया? अब थोड़ा सा और चर्चा करते हैं। अभी हमने लिखा था कि Meiosis कहाँ चलती है? एक डिप्लॉयड सेल में। और जिस भी सेल में Meiosis चलती है उस सेल को एक नाम दिया गया है, तो लिखते हैं meiosis occur in, meiosis occur in meiocyte.
मियोसाइट। अच्छा, ये मियोसाइट क्या है? अगर तुम इसको भी तोड़ोगे तो साइट से तुम्हें वर्ड मिल रहा है किसका? साइट से मतलब है सेल, और मियो वर्ड का यहाँ पर मतलब Meiosis से है। तो मियोसाइट से आप क्या समझे? मियोसाइट से तुम ये समझे कि वो सेल जहां पर Meiosis चलती है, that particular cell is said to be meiocyte. और अभी हमने ये भी पढ़ा था बच्चों कि Meiosis हमेशा डिप्लॉइड सेल में होती है। तो अगर कोई आपसे इस मियोसाइट की प्लॉइडी पूछे तो तुम क्या बोलोगे? तुम बोलोगे बच्चों it is two N two C. Why? Because meiocyte is a diploid cell, और डिप्लॉइड सेल को बाय कन्वेंशन हम क्या लिखते हैं? टू एन टू सी। अच्छा, ये मियोसाइट कुछ भी हो सकता है। जैसे हमारे अंदर Meiosis कहाँ होती है? जब गैमीट्स बन रहे हो। जैसे अगर मैं एल्गी और फंजाई की बात करूं, आप उन चैप्टर्स में भी पढ़ोगे बच्चों, एल्गी और फंजाई में Meiosis चलती है जाइगोट में। तो उस टाइम पर कहां पर चली? जाइगोट में। तो जाइगोट क्या बन गया? मियोसाइट। अगर Meiosis स्पोर मदर सेल में चले तो वहां पर मियोसाइट क्या बन गया? स्पोर मदर सेल हो गया, isn't it? Similarly we can write that, मतलब मियोसाइट वेरी कर रहा है डिपेंडिंग अपॉन द ऑर्गेनिज्म, इसीलिए Meiosis को भी हम कैटेगराइज करते हैं थ्री टाइप्स में। लिखते हैं three types of meiosis, three types of meiosis, ठीक है। Number one, we gonna talk about zygotic meiosis. Zygotic meiosis क्या होता है बच्चों? Meiosis that occur in zygote, that occur in zygote. That means we can write like this, zygote है। Zygote क्या होता है बच्चों? डिप्लॉयड होता है, क्योंकि हर सेक्सुअल रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म में जो लाइफ ओरिजिनेट होती है that starts from the zygote. दो गैमीट्स का फ्यूजन होता है, फ्यूजन के बाद जाइगोट बनता है। जैसे अभी हमने यहाँ पर भी पढ़ा था, यहाँ पर हमने क्या पढ़ा था कि ये देखो इधर से स्पर्म बना हैप्लॉइड, इधर से ओवा बना हैप्लॉइड, इन दोनों का फ्यूजन होता है। फ्यूजन होने के बाद, फ्यूजन फीमेल के अंदर होता है हमारे के, हमारे केस में, फ्यूजन होने के बाद वो जाइगोट बनता है और उस जाइगोट से बनते हैं हम। हमारे में जाइगोटिक Meiosis नहीं चलती, अगर चलती तो हम डिप्लॉयड ना होते, हम तो उसी जाइगोट से बने हैं ना, और जाइगोट ने क्या किया है? माइटोसिस किया है, है ना। बट अगर जाइगोट में Meiosis हो जाए तो ऐसे Meiosis को हम क्या बोलते हैं बच्चों? जाइगोटिक Meiosis. क्या बोलते हैं? जाइगोटिक Meiosis. और ठीक है, Meiosis, और जाइगोट में Meiosis होगी तो what you will get? You will get haploid cell. ये तो ट्रू बात है जो हमें पता ही है कि Meiosis हुई तो हैप्लॉइड सेल होंगी, क्योंकि जाइगोट में Meiosis हुई है उसको जाइगोटिक Meiosis बोलते हैं, ठीक है। That means यहाँ पर जाइगोट तुम्हारा किसकी तरह बिहेव कर रहा है, यहाँ पर जाइगोट तुम्हारा मियोसाइट की तरह बिहेव कर रहा है। क्यों? क्योंकि जाइगोट में हो रही है Meiosis, ठीक है। अब हम बात करते हैं बच्चों सेकेंड टाइप ऑफ Meiosis की। सेकेंड टाइप ऑफ Meiosis है हमारा sporic meiosis. Sporic meiosis, sporic meiosis में Meiosis कहाँ होती है? Meiosis occur in spore mother cell, या आप ये भी लिख सकते हो पॉलन मदर सेल, ठीक है। तो अगर मैं एक पॉलन मदर सेल लूं, ठीक है, pollen mother cell, mother cell है क्या होंगे? अगर इनमें Meiosis हो रही है तो Meiosis हो रही है तो बाय डिफॉल्ट समझ जाना है कि डिप्लॉइड सेल होंगे। इसमें क्या चला? Meiosis चला। क्योंकि Meiosis एक स्पोर मदर सेल में चला है, इस Meiosis को क्या बोलते हैं हम? इस Meiosis को नाम देंगे स्पोरिक Meiosis का। और जब ये चल जाएगी बच्चों, फॉर एग्जाम्पल अगर ये पॉलन मदर सेल में चल रही है तो ये क्या बनाएंगे? ये बनाएंगे पॉलन ग्रेन्स, ठीक है। अगर ये स्पोर मदर सेल हम लिखते तो स्पोर मदर सेल में अगर Meiosis हो रही है तो ये भी क्या होंगे बच्चों? टू एन, ठीक है। इनमें भी क्या चलेगा? स्पोरिक Meiosis चलेगा, है ना। और स्पोरिक Meiosis के बाद तुम्हें हैप्लॉइड सेल्स मिलेंगे और उन हैप्लॉइड सेल्स का नाम क्या होगा? स्पोर्स। तो अगर आपसे बच्चों कभी क्वेश्चन आए कि पॉलन ग्रेन की प्लॉइडी बताओ, तो pollen grain they are the result of meiosis ना, तो क्या होंगे? हैप्लॉइड। अगर आपसे पूछा जाए स्पोर्स की प्लॉइडी बताओ, तो स्पोर्स किसके रिजल्ट होते हैं? स्पोरिक Meiosis के, तो ये भी हैप्लॉइड होंगे। अब आप सोच रहे होगे मैम क्या पॉलन ग्रेन स्पोर्स नहीं है, आपने अलग तरीके से बताया। बच्चों चाहे इस तरीके से रिप्रेजेंट कर दो, चाहे इस तरीके से रिप्रेजेंट कर दो, सेम बात है। जब आप थोड़ा और डिटेल में पढ़ोगे क्लास ट्वेल्थ में तो आपको पता चलेगा pollen grain is a kind of spore only, it is said to be a microspore, ठीक है। तो उतना डिटेल में नहीं जा रहे हैं अभी, आपको इलेवेंथ पे इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है, तो बस इतना याद रखना कि पॉलन ग्रेन हो, स्पोर्स हो, किस तरीके की Meiosis से बनते हैं? स्पोरिक Meiosis. इनको स्पोरिक क्यों बोलते हैं? Because कहाँ चल रही है? स्पोर मदर सेल में चल रही है। That means यहाँ पर पीएमसी और एसएमसी किसकी तरह बिहेव कर रहे हैं? They are behaving as meiocyte. तो देखो तुम्हें यहां से भी प्रूफ मिल गया बच्चों कि मियोसाइट हमेशा क्या होती है? सॉरी डिप्लॉइड। अच्छा आप सोचोगे मैम लगे हाथ एग्जाम्पल्स भी लिखवा दो, तो क्यों ना एग्जाम्पल्स लिख लें कि जाइगोटिक Meiosis कहाँ चलती है? जाइगोटिक Meiosis चलती है एल्गी में, फंजाई में। जब आप इनके चैप्टर्स पढ़ोगे तो वहां पे और डिटेल में देखोगे। स्पोरिक Meiosis कहाँ चलती है? स्पोरिक Meiosis चलती है बच्चों ब्रायो में, टेरिडो में, जिम्नो में एंड एनजीओ में। ये चार प्लांट्स हैं जिनमें हम स्पोरिक Meiosis पढ़ेंगे, प्लांट किंगडम वाले चैप्टर में भी पढ़ेंगे, है ना। एक और Meiosis होती है बच्चों जो जनरली एनिमल्स में पढ़ोगे आप, जब एनिमल किंगडम देखोगे तो that is said to be a gametic meiosis. That means meiosis that takes place during gamete formation, है ना। जैसे हमने देखो यहाँ पर देखा था, जैसे हमने कहाँ पर देखा था, ये देखो, ठीक है, यहाँ पर भी गैमीट बनने के दौरान चली, स्पर्मेटोजेनेसिस के दौरान, और यहाँ पर फीमेल्स में कहाँ पर चली, ओजेनेसिस के दौरान। तो ये एक इस तरीके की भी होती है जो आप जनरली एनिमल्स में पढ़ते हैं। We are also what, we are also social animal. तो हमने अभी देखा Meiosis का ब्रीफ कि Meiosis है क्या, बहुत छोटा सा चीज, और Meiosis के टाइप्स कितने होते हैं ना बच्चों। अब हम थोड़ा और समझते हैं। तो जैसे हमने यार माइटोसिस तो बड़े इजीली समझ लिया था कि mitosis is what, karyokinesis and cytokinesis. और मैंने आपको ये भी बताया था कि किसी किसी किताबों में माइटोसिस को सिर्फ न्यूक्लियर डिवीजन के नाम से भी जाना जाता है। क्यों? क्योंकि साइटोकाइनेसिस हो ना हो कोई कंपल्शन नहीं होता है ना, बड़ा इजी था। बट Meiosis थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होता है अगर हम कंपेयर करें। क्यों? क्योंकि Meiosis ओवरऑल दो स्टेप्स में जाकर के कंप्लीट होती है। हम इसको काउंट एक Meiosis करेंगे, बट वो एक Meiosis कंप्लीट दो साइकिल में होती है। फर्स्ट एक सेल कहाँ जाएगी, Meiosis वन में। Meiosis वन ही पूरा का पूरा खत्म होगा तब किसमें एंट्री मारेंगे बच्चों, Meiosis टू में, है ना। तो स्टार्ट करते हैं, थोड़ा सा समझते हैं। अब हमें पता है कि ये Meiosis है क्या, है तो एम फेज ही ना, और हमने पढ़ रखा है बच्चों कि एम फेज क्या होता है, एम फेज डिवाइडेड होता है कैरियोकाइनेसिस एंड साइटोकाइनेसिस में। तो देखो यहाँ Meiosis वन भी डिवाइडेड है किसमें, कैरियोकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस में। अब है तो वही, बेसिक तो वही है ना, बेसिक तो नहीं बदलेगा बच्चों। अब हमें ये भी पता है कि कैरियोकाइनेसिस कितने में डिवाइड होता है, चार में, ठीक है। कौन कौन से, प्रोफेज, वही सीक्वेंस, क्योंकि CELL CYCLE एक सीक्वेंशियल इवेंट है, मेटाफेज आ जाएगा, मेटाफेज के बाद क्या आएगा, एनाफेज आ जाएगा, एनाफेज के बाद क्या आ जाएगा बच्चों, टेलोफेज आ जाएगा। क्योंकि ये सारे डिवीजन, ये सारे स्टेजेस Meiosis वन के हैं, इसीलिए सबके आगे क्या लगा होता है, फर्स्ट, ठीक है। अब आप सोचोगे मैम यही डिफरेंस है, बस फर्स्ट लगा दिया तो that means वो Meiosis वन हो गया। नहीं, डिफरेंसेस भी हम देखेंगे, अभी तो हम सीक्वेंस समझ रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले एक सेल कैरियोकाइनेसिस वन में आ जाएगी, कैरियोकाइनेसिस वन में प्रोफेज वन में, प्रोफेज वन के बाद मेटाफेज वन, मेटाफेज वन के बाद एनाफेज वन, एनाफेज वन के बाद टेलोफेज वन, टेलोफेज वन खत्म तो साइटोकाइनेसिस वन। अच्छा, एक बार जब एक सेल Meiosis में आती है तो ये साइटोकाइनेसिस वन कर गई, यार साइटोकाइनेसिस वन कर गई तो, तो हमें दो डॉटर सेल मिल चुके हैं। अब वो दोनों डॉटर सेल अभी अभी ये एक साइकिल, ये एक डिवीजन से होते हुए आए हैं, तो यार ये तो थक गए होंगे ना, थक गए होंगे तो थकने के बाद ये थोड़ा रेस्ट करते हैं।
है ना, थोड़े टाइम के लिए, वेरी शॉर्ट लिव्ड टाइम के लिए, है ना। क्यों? क्योंकि बच्चों उनको दोबारा से अभी डिवीजन में जाना ही खत्म थोड़ी हो गई है, और दोबारा से डिवीजन में जाना है मतलब दोबारा से प्रिपेयर करेंगे। तो तुम सोच रहे होगे यार मैम फिर दोबारा से इंटरफेज होगा। नहीं, पूरा का पूरा इंटरफेज हम नहीं कहते दोबारा होगा, बट हाँ उससे मिलता जुलता एक स्टेज जरूर होता है जिसको हम बोलते हैं इंटरकाइनेसिस। क्या बोलते हैं? इंटरकाइनेसिस। इंटर का मतलब क्या होता है बच्चों? बिटवीन। और काइनेसिस का मतलब क्या होता है? काइनेसिस का मतलब होता है डिवीजन। तो इसको ऐसा क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ये दो Meiosis, दो न्यूक्लियर डिवीजन के बीच में आएगी, just a short preparatory phase, क्योंकि सेल को दोबारा से अभी डिवाइड करना है। यहां पर रेस्ट किया, जो भी आरएनए प्रोटीन जो भी बनाना था बनाया, बनाने के बाद वो चले जाते हैं Meiosis टू में। Meiosis टू अगेन है तो एम फेज ही, तो डिवाइडेड है देखो कैरियोकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस में। कैरियोकाइनेसिस वही होगा, prophase second, metaphase second, anaphase second, telophase second. Telo means terminal, that means nuclear division खत्म हो चुकी है। अब सेल किसमें चला जाएगा? साइटोकाइनेसिस टू में। तो साइटोकाइनेसिस टू खत्म, तब जाकर के हम बोलते हैं कि ओवरऑल Meiosis खत्म हुई है, ठीक है। अच्छा, ये तो हमने ऊपर ऊपर से पढ़ लिया, अब थोड़ा सा साइकिल में आ जाओ, आ जाओ साइकिल में यार। ये देखो मैम ने साइकिल बना रखी है। सबसे पहले एक सेल है, ये सेल किसमें जाएगी? जीवन में जाएगी, गई। जीवन में जाने के बाद इसने अपना ग्रोथ किया, वही जो सारी चीजें हम पढ़ रखे हैं बच्चों। ग्रोथ करने के बाद ये जाएगी एस फेज में। एस फेज को हम सिंथेटिक फेज बोलते हैं, और यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है with respect to DNA. DNA का क्या होता है बच्चों? रेप्लिकेशन। डीएनए रेप्लिकेशन के बाद क्या होता है? हिस्टोन की सिंथेसिस। हिस्टोन सिंथेसिस के अलावा यहां पर और क्या होता है? सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन। ये सारा कुछ किया। ये सारा करने के बाद सेल कहाँ आई? जी टू में। जी टू में क्या होता है बच्चों? जी टू में होता है हमारा ट्यूबुलिन की सिंथेसिस, लिख लेते हैं, ठीक है, ट्यूबुलिन सिंथेसिस। क्यों? क्योंकि आगे जाके तुम्हें डिवीजन कराना है ना, डिवीजन के लिए हमें स्पिंडल फाइबर चाहिए होते हैं। इसके अलावा हमने देखा था यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया बनता है, क्लोरोप्लास्ट बनता है, क्लोरोप्लास्ट के अलावा यहाँ पर गोल्जी भी बनती है, लिख भी लिया शॉर्ट फॉर्म में। That means cell has prepared for the purpose of division. तो ये सबसे पहले जब सेल आई, सबसे पहले जब ये सेल आई तो ये कहाँ जाएगी? ये जाएगी Meiosis वन में। Meiosis वन में सबसे पहले किससे मिलेगी? प्रोफेज वन से। फिर किससे मिलेगी? ऐसे लिखते हैं यार, Meiosis वन में सबसे पहले किससे आएगी? एक सेकेंड, हाँ, सबसे पहले मिलेंगे प्रोफेज वन से, ठीक है। प्रोफेज वन के बाद किसमें आएंगे बच्चों? मेटाफेज वन में। मेटाफेज वन के बाद किसमें आएंगे? एनाफेज वन में। एनाफेज वन के बाद किसमें आएंगे? टेलोफेज वन में। टेलोफेज खत्म तो क्या चलने लगती है? साइटोकाइनेसिस। कौन सी साइटोकाइनेसिस? साइटोकाइनेसिस वन। साइटोकाइनेसिस वन करने के बाद सेल को लग जाती है थोड़ी भूख और चीजों को सिंथेसाइज करने के लिए, दोबारा से Meiosis टू के लिए प्रिपेयर करने के लिए। तो देखो दोनों Meiosis के बीच में क्या आ रहा है? Interkinesis. That is a very short lived stage, that is a very short lived stage, बहुत कम टाइम के लिए, है ना। उसके बाद देखो प्रिपेयर करने के बाद, अब देखना ध्यान से होगा क्या, जब एक सेल पूरा का पूरा Meiosis करके निकलती है तो ये साइटोकाइनेसिस वन के बाद दो डॉटर सेल में डिवाइड हो जाती है बच्चों। लिखते हैं इसको, ये देखो what you are getting, you are getting two daughter cell, but division यहां पे खत्म नहीं हुई। ये दोनों सेल कहां चली जाएंगी? ये दोनों सेल जाएंगी Meiosis टू में, है ना। तो यहां पर अगर मैं ऐसे लिखूं, एक सेल थी, एक सेल कहां गई बच्चों? Meiosis वन में। Meiosis वन के बाद वो दो डॉटर सेल में बन तो गई, बट डिवीजन अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है। ये फिर से किस में जाएगी? ये वाली सेल भी और ये वाली सेल भी, ये एंट्री मारेंगे बच्चों Meiosis टू में। Meiosis टू में सबसे पहला प्रोफेज टू, प्रोफेज टू के बाद मेटाफेज टू, मेटाफेज टू के बाद एनाफेज टू, एनाफेज के बाद टेलोफेज टू, टेलोफेज के बाद ये क्या है? Cytokinesis second. So after cytokinesis second, that means meiosis second खत्म हो गई है और ये सेल तुम्हें मिलेगी। ये एक सेल है, हमने cell cycle का क्या पढ़ा था डेफिनेशन, कि हर एक सेल डिवाइड हो जाती है दो डॉटर सेल में। तो देखो ये एक सेल थी, कैसी सेल थी? Two N two C cell थी। इसने सबसे पहले Meiosis वन किया तो you are getting two daughter cell. देखो डेफिनेशन आ गई। अब ये एक पर्टिकुलर सेल ने जब Meiosis सेकेंड किया, दूसरे टाइम डिवाइड किया, तो फिर से देखो तुम्हें क्या मिल रहा है, टू डॉटर सेल। अब ये वाली जो सेल थी ये भी जाएगी Meiosis टू में, ये भी देखो क्या बना ली, दो डॉटर सेल। तो हर एक सेल जब एक cell cycle में जाती है तो तुम्हें मिलेंगे दो डॉटर सेल, और Meiosis में ओवरऑल तुम्हें कितने डॉटर सेल्स मिलते हैं? चार। और ये सारे सेल्स कैसे होंगे बच्चों? हैप्लॉइड। और हैप्लॉइड सेल को हम कैसे लिखते हैं? एनसी। ठीक है, अभी भी और अच्छे से मैं आपको समझाना चाहती हूँ, तो और अच्छे समझाने के लिए अब हम ये तो हमने सिर्फ एक सेल के रिस्पेक्ट में पढ़ लिया, चलो क्रोमोसोम के रिस्पेक्ट में पढ़ लेते हैं। ठीक है, बच्चों ऐसे पढ़ना है ना कि बस एक ही बार में सब समझ में आ जाए, ठीक है। ये देखो, ये एक सेल है, ठीक है, एक सेल है। सबसे पहले सेल अपने आप को प्रिपेयर करेगा। अच्छा, उससे पहले एक चीज लिखते हैं यार, हमें पता है एक डिप्लॉयड सेल कैसा होता है। मान लो ये क्रोमोसोम वन है, क्रोमोसोम वन के रिस्पेक्ट में पढ़ते हैं, है ना। यहाँ पर क्रोमोसोम वन अपने सेट्स में मौजूद है, दैट मीन्स ये डिप्लॉयड सेल है। डिप्लॉयड सेल को कैसे लिखते हैं बच्चों? टू एन टू सी, है ना, क्योंकि हमें पता है Meiosis कहाँ चलती है, डिप्लॉयड सेल में। अच्छा, अब ये डिप्लॉयड सेल अपने आप को प्रिपेयर करेगा, प्रिपेयर करने के लिए जाएगा प्रिपरेटरी फेज में, दैट इज इंटरफेस। इंटरफेस में इसकी सबसे पहली मुलाकात किससे होगी? जीवन से। जीवन में जब ये जाता है तो सेल वगैरह की साइज इंक्रीज होती है, डीएनए रिलेटेड कोई चेंज नहीं होता। फिर जीवन के बाद कहाँ जाता है? एस में। और हमें पता है एस में डीएनए करता है रेप्लिकेट, तो क्या क्रोमोसोम नंबर भी चेंज होता है? नहीं, हमने पढ़ा था chromosome number remains the same, just the content gets double. देखो तुम्हें अब यहाँ पर रेप्लिकेटेड थ्रेड दिखाई दे रहे हैं, है अभी भी ये क्रोमोसोम वन, तो यहाँ पे क्रोमोसोम वन के कितने सेट्स दिखाई दे रहे हैं? दो, तो टू एन। बट अब धागे कितने हो गए, क्रोमेटिड्स कितने हो गए? चार, तो फोर सी, ठीक है। अब सेम टू सेम यही सेल कहाँ चली जाएगी? जी टू में। जी टू में भी क्रोमोसोम रिलेटेड कोई चेंज नहीं होता, तो सेल का रूप इसी तरीके से दिखाई देगा। चलो बना लो, चलो बना लेते हैं, बना लिया हमने। कैसी सेल है ये? टू एन फोर सी वाली सेल, ठीक है। अब ये जो टू एन फोर सी वाली सेल है बच्चों, ये अब जाएगी सबसे पहले कौन से डिवीजन में? Meiosis वन में। देखते हैं क्या होगा। ये देखो Meiosis वन में गई। Meiosis वन के बाद ही तुम्हें दो डॉटर सेल्स मिल जाती हैं, देखा था ना हमने। होगा क्या, देखो जब सबसे पहला Meiosis वन होता है ना बच्चों, तो ये एक सेट एक डॉटर सेल में चला जाएगा, ये दूसरा सेट ऑफ क्रोमोसोम वन दूसरे डॉटर सेल में चला जाएगा। चलो ड्रॉ कर लेते हैं। ये देखो डॉटर सेल बनकर के आ गई, एक राउंड ऑफ डिवीजन खत्म हो चुका है, एक राउंड ऑफ न्यूक्लियर डिवीजन खत्म हो चुका है। तो हुआ क्या, यहाँ पर देखो बच्चों, इस डॉटर सेल के पास क्रोमोसोम वन का कितना सेट पहुंचा? एक। इस डॉटर सेल के पास क्रोमोसोम वन का कितना सेट पहुंचा? एक। यार ये क्या बन गया, जब हर क्रोमोसोम एक ही सेट में लिखा हो, याद करो मैम ने क्या पढ़ाया था बच्चों, मैम ने पढ़ाया था ऐसे सेल को हम बोलते हैं हैप्लॉइड सेल।
ठीक है, तो ये कैसी सेल मिली? हैप्लॉइड। और यही तो हमने पढ़ा था कि meiosis results in the formation of haploid cell मिल गए। अब देखो कंटेंट की बात करें तो कंटेंट तो यहाँ पर दो क्रोमेटिड्स हैं यार, दो धागे हैं, तो कंटेंट यहाँ पर टू सी है। ठीक है, यहाँ पे भी दो धागे हैं तो कंटेंट यहाँ पर क्या है? टू सी। तो बहुत सारे बच्चों का ये डाउट होता है आखिर क्यों Meiosis I के बाद Meiosis II की जरूरत पड़ती है। बच्चों Meiosis I के बाद क्रोमोसोम नंबर तो आधा हो गया है ना, बट कंटेंट बहुत डबल है। एक हैप्लॉइड सेल को बनने के लिए टू सी नहीं चाहिए होता है, कितना चाहिए होता है? सिर्फ सी कंटेंट। यही तो पढ़ा था हमने कि haploid is what? N C, but what you are getting over here? Two C, double the content. हमें डबल वाला नहीं चाहिए, तो हमें इसको भी अभी रिड्यूस करना है। नंबर रिड्यूस हो चुका है, कंटेंट रिड्यूस करना है, और कंटेंट रिड्यूस करने के लिए ये दोबारा से किस डिवीजन में जाते हैं? Meiosis II। तो तुम्हें एक मिला है डॉटर सेल 1, एक मिला है डॉटर सेल 2। तो एक डिफरेंस जो मैं आपको माइटोसिस से यहाँ पर बनाऊं बताऊं, तो माइटोसिस अगर होता तो क्रोमोसोम नंबर नहीं बदलता, बट Meiosis में देखो पहले टू एन था, अब एन रह गया है। ठीक है, उसके बाद ये जो दो सेल बनी है ना बच्चों, ये इकट्ठे Meiosis II में जाती है। ऐसा नहीं कि भैया पहले तू करके आ फिर मैं आऊंगा, नहीं, they will go in meiosis 2 simultaneously, ये वाला भी वो वाला भी। अब देखो क्या होगा, इस वाले क्रोमोसोम के पास कितने क्रोमैटिड्स हैं बच्चों? दो, है ना। तो होगा क्या, एक क्रोमैटिड एक डॉटर सेल में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा और दूसरा क्रोमैटिड दूसरे डॉटर में। इसमें भी यही होगा, एक क्रोमैटिड एक डॉटर सेल में, दूसरा क्रोमैटिड दूसरे डॉटर सेल में, क्योंकि जब ये Meiosis सेकेंड में जाएंगे तो एनाफेज चलेगी। सब पढ़ना है बच्चों अभी हमें, टेंशन ना लो, ठीक है। और एनाफेज सेकेंड में सेंट्रोमियर स्प्लिट कर जाता है, क्रोमैटिड सेपरेट हो जाती है, एक क्रोमैटिड एक सेल में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी। तो अब पढ़ते हैं जरा, ये भी क्रोमोसोम 1, ये भी क्रोमोसोम 1, ये भी क्रोमोसोम 1, ये भी क्रोमोसोम 1, क्योंकि अ सिंगल क्रोमैटिड को भी तो हम मोनाड क्रोमोसोम बोल सकते हैं। तो ये मत सोचना कि मैम ये तो क्रोमैटिड है, याद करो जब हमने पढ़ा था मोनाड क्रोमोसोम, तो monad chromosome is equivalent to the single chromatid only, है ना। तो यहाँ पर देखो ये एक क्रोमोसोम है तो एन, एक ही धागा है तो सी, एक क्रोमोसोम है तो एन, एक ही धागा है तो सी, एक क्रोमोसोम है तो एन, एक ही धागा है तो सी, एक क्रोमोसोम एन और एक ही धागा है तो C. So what you are getting over here, you are getting 4 haploid cells.
ठीक है, क्या मिला तुम्हें? 4 हैप्लॉइड सेल्स। तो एक सेल जब Meiosis में जाता है तो 4 हैप्लॉइड सेल्स बनते हैं, ठीक है। और ये वाले दो इस वाले डॉटर सेल से बने हैं, ये वाले दो इस वाले डॉटर सेल्स बने, और ये दो डॉटर सेल्स कहां से बने हैं? प्रीवियसली जो ये डिप्लॉयड सेल ली थी हमने, ठीक है। So this is how you can see Meiosis 1 के बाद क्रोमोसोम नंबर हाफ हो गया है, इसीलिए Meiosis 1 को रिडक्शनल डिवीजन बोला जाता है बच्चों। और क्योंकि जो डॉटर सेल बन के आई उसका क्रोमोसोम नंबर और पेरेंट का क्रोमोसोम नंबर मैच नहीं करेगा, देखो यहाँ पर एन है, पेरेंट का 2n था, इसलिए इसको हेटेरोटिपिक डिवीजन भी बोलते हैं। अब क्या होता है Meiosis 2 में, देखो इस डॉटर सेल का एन था और जो डॉटर सेल बन के आई है वो भी एन है, इसलिए इसको हम इक्वेशनल डिवीजन बोल देते हैं। क्योंकि आप जब पढ़ोगे Meiosis सेकेंड बच्चों तुम्हें बहुत सारी चीजें सिमिलर लगेंगी माइटोसिस से। कौन सी वाली? Meiosis 2 जब पढ़ोगे बच्चों तो आपको ऐसा लगेगा कि यार ये माइटोसिस जैसा है। हाँ, डिवीजन मिलता है माइटोसिस से, इसीलिए इसको इक्वेशनल डिवीजन या होमोटिपिक डिवीजन भी बो-, बोलते हैं, ठीक है। ये तो यार हमने कहानी पढ़ी, ब्रीफ पढ़ा है, देखो बहुत ज्यादा टाइम लेकर के बच्चों हमने बेसिक समझा है, है ना, बहुत ज्यादा टाइम लेके हमने बेसिक समझा है, तो हमें उतना ही अच्छे से थोड़ा पेशेंस के साथ सारे के सारे अभी प्रोसेस कवर करने हैं, है ना। तो अब हम स्टार्ट करते हैं बेसिक से, ठीक है। आ जाओ, ये तो हमने सारी कहानी पढ़ ली, है ना। उसके बाद चलते हैं यार Meiosis 1। तो Meiosis 1 we know that is a reductional division. Why लिख लेते हैं, number of chromosome, number of chromosome is reduced to half. 2n से क्या मिल जाता है तुम्हें? एन, ठीक है। अब ये फॉलोइंग स्टेजेस में डिवाइडेड होता है, हमने पहले ही पढ़ लिखा है। Karyokinesis 1, karyokinesis further divided होती है प्रोफेज 1, मेटाफेज 1, एनाफेज 1, टेलोफेज 1। टेलोफेज 1 खत्म तो क्या चला जाएगा? साइटोकाइनेसिस 1 में, ठीक है। तो एक एक करके बच्चों सारे अब हम आज के lecture में Meiosis 1 के सारे स्टेजेस खत्म करेंगे, ठीक है। तो आ जाओ सबसे पहले यार, सबसे पहले हम पढ़ते हैं प्रोफेज 1। प्रोफेज 1 और जो प्रोफेज ऑफ माइटोसिस था उनमें डिफरेंस है। प्रोफेज 1 उनसे ज्यादा इलेबोरेट प्रोसेस है, ज्यादा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। जैसे वहां पर लॉन्गेस्ट था, यहाँ पे भी ओवरऑल यही लॉन्गेस्ट है, पर ज्यादा टेक्निकली कॉम्प्लेक्स है। क्यों? क्योंकि ये फर्दर डिवाइडेड होता है बच्चों 5 सब स्टेजेस में। नाम क्या है इनका?
सबसे पहला जो स्टेज होता है प्रोफेज वन का उसको हम बोलते हैं लेप्टोटिन। लेप्टोटिन के बाद जो दूसरा स्टेज आता है उसको हम बोलते हैं जाइगोटिन। क्या बोलते हैं बच्चों? Zygotene. Zygotene it is followed by pachytene. बहुत बच्चे पकाइटिन भी बोलते हैं, whatever you want to pronounce it. Pachytene के बाद क्या आ जाता है बच्चों? डिप्लोटिन, डिप्लोटिन। और डिप्लोटिन के बाद क्या आ जाता है बच्चों? डाइकाइनेसिस। ठीक है, तो ऑब्वियसली देखो कॉम्प्लेक्स हो गया ना, पाँच स्टेजेस तुम्हें और पढ़नी पड़ रही है यहाँ पर। याद कैसे करोगे sequence? L Z P D D. ठीक है, तो एक निमोनिक्स याद कर लो यार, एक निमोनिक याद कर लो, लाओ जरा पानी दे दो, बिकॉज इस सीक्वेंस से ही बहुत क्वेश्चन आएँगे। लाओ जरा पानी दे दो, लेप्टोटिन, जाइगोटिन, पैकेटिन, डिप्लोटिन, डाइकाइनेसिस। ठीक है, तो यार बहुत सारे बच्चों को शायद इस निमोनिक्स की जरूरत ना भी पड़े, ठीक है, क्योंकि तुम इतनी बार रिवाइज करोगे तुम्हें सीक्वेंस एज इट इज याद हो जाएगा। बट जिनको लगता है शुरुआत के लिए ठीक है तो यूज कर सकते हो यार, ठीक है, क्योंकि जब मैंने पढ़ा था ना तो मुझे भी यार बच्चे हैं तकलीफ होती थी सीक्वेंस याद करने में, तो जब मेरे टीचर ने मुझे पढ़ाया था ना मुझे बहुत खुशी हुई थी। तो मैं चाहती हूँ वो थोड़ा सा तुम लोग के साथ भी शेयर करूँ। तो ये सीक्वेंस है, अगर तुम्हारे पास कोई बेहतर सीक्वेंस है तो तुम वो भी फॉलो कर सकते हो बच्चों, ज्ञान लेने से मतलब है, कहीं से भी मिले, ठीक है। सो यस, लाओ जरा पानी दे दो। So this is the particular sequence. इसी सीक्वेंस में पूरा का पूरा प्रोफेज कंप्लीट होगा, क्योंकि cell cycle is a sequential event, है ना। तो आओ चलो सबसे पहले कवर करते हैं कि व्हाट इज लेप्टोटिन, ठीक है। लेप्टोटिन सबसे पहले हम पढ़ेंगे। तो यार देखो हो, हो क्या रहा है, ये सेल आई कहाँ से होगी? इंटरफेज से। और अभी हमने पढ़ा था बच्चों कि इंटरफेज में एक स्टेज चलती है एस फेज, जहाँ पर सेंट्रियोल डुप्लीकेट हो चुके हैं, देखो दिखाई दे रहा है। अब ये सेंट्रोसोम क्या करते हैं, they start moving to the opposite poles. ये वाला इधर पोल पे जाएगा, दूसरा वाला इस पोल पे जाएगा, और ये बीच में क्या बनाना शुरू कर देते हैं, स्पिंडल फाइबर, है ना। ये इनका क्या है, साइटोप्लाज्म, क्योंकि सेंट्रोसोम कहाँ पे प्रेजेंट होता है, साइटोप्लाज्म में। बाहर वाली बाउंड्री सेल मेम्ब्रेन लिखी है, अंदर वाली बाउंड्री न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है या न्यूक्लियस है। और इसी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में क्या प्रेजेंट है, हमारा genetic material that is chromatin. क्या मौजूद है बच्चों, our genetic material that is chromatin, ठीक है। और बच्चों जो क्रोमैटिन है ना, वो तुम्हें यहाँ पर अभी डबल डबल दिखाई नहीं दे रहा है। याद करो माइटोसिस में भी हमने पढ़ा था, बट धीरे धीरे जब सेल कंडेंस करती है, क्रोमैटिन से क्रोमोसोम बनता है, तो तुम्हें प्रॉपर रेप्लिकेटेड थ्रेड्स दिखाई देने लगते हैं।
है ना। रेप्लिकेशन हो रखी है, कहां पर हो रखी है? एस फेज में, बट वो प्रॉपरली अभी विजिबल नहीं होता है, इसी वजह से हमने एस को इनविजिबल बोला था। बहुत बार रिपीट कर चुकी हूँ ये चीज, है ना। अब क्या होगा यार, यहां पर अगर आप देखो तो सबसे पहले हम लिखते हैं कि जो सेंट्रोसोम और सेंट्रियोल है वो तुम्हें यहां पर पोल्स पर पहुंचना, मतलब पहुंचना स्टार्ट करेंगे। तो we can write that centrosome and centrioles start moving, start moving to opposite pole. और जो कंडेंसेशन होती है ना बच्चों क्रोमैटिन की, क्योंकि हमें पता है क्रोमैटिन से कंडेंस होंगे तभी क्रोमोसोम बनेगा और तभी जाकर के हमें वो रेप्लिकेटेड थ्रेड्स दिखाई देंगे in the form of sister chromatid. तो इसी स्टेज से शुरू होगा। तो लिख लेते हैं condensation of chromatin starts, condensation of chromatin starts, condensation of chromatin starts. और एक और खास बात है, एनिमल सेल में अगर हम इस स्टेज को माइक्रोस्कोप के अंदर देखें तो स्टेज की अपीयरेंस बुके की तरह आती है। किसकी तरह आती है बच्चों? बुके की तरह आती है। क्यों? क्योंकि बुके आपने देखा होगा, अगर किसी को गिफ्ट किया है तो एक तरफ से हम क्या करते हैं उसको, जैसे नीचे जो फूलों की डंडी होती है या जो भी हम घास फूस ऐड करते हैं वो नीचे से टाई अप होता है, एक तरफ से बांध देते हैं, है ना, चिपक जाते हैं वो एक तरफ से उसको कस करके। सिमिलरली ये जो क्रोमैटिन है ये एक एंड से जाकर के न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से चिपक जाती है और अपीयरेंस जो इसकी आती है वो बुके की तरीके से आती है। बट ये बुके दिखाई किसमें देता है? सिर्फ एक एनिमल सेल में। ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा है बच्चों जो आपने याद रखना है with respect to animal cell, ठीक है। तो अभी हमने पढ़ा कि लेप्टोटिन में कंडेंसेशन दिखाई मतलब शुरू हो रही है, तो धीरे धीरे जब ये सेल प्रोसीड करेगी नेक्स्ट स्टेज में तो तुम्हें क्रोमोसोम बना हुआ दिखाई देगा। तो क्यों ना नेक्स्ट स्टेज में चलें। नेक्स्ट स्टेज कौन सा है? जाइगोटिन है। यार एक चीज याद करो, जब हमने प्रोफेज पढ़ा था तो वहां पर हमने देखा था न्यूक्लियर मेम्ब्रेन उसी स्टेज में शुरू, सॉरी खत्म हो जाती है, बट यहाँ पर तो प्रोफेज बहुत लंबा चल रहा है ना, तो प्रोफेज के एंड तक तुम्हें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन टूटना दिखाई दे देगी। अभी नहीं, अभी तो स्टार्टिंग ऑफ द प्रोफेज है ना, तो तुम देख रहे हो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अभी इंटैक्ट है, ठीक है। And moreover this, uh, all the five stages बच्चों एनसीईआरटी में दिया तो जरूर है बट विदाउट एनी डायग्राम, इसीलिए थोड़ा समझना और अच्छे से कोशिश करना, because without diagram how you can study cell cycle, isn't it. थोड़ा सा पेशेंसली, मतलब पेशेंटली बैठो और समझो, ठीक है। तो अभी हमने देखा था बच्चों क्या क्रोमैटिन के फॉर्म में था, क्रोमैटिन कंडेंस हुआ है। अच्छा, नोटिस करने वाली, गौर फरमाने वाली बात जो ये थी, जानबूझ करके यहां पर मैंने दो कलर से क्रोमोसोम दिखाए हुए हैं, एक येलो कलर से और एक पिंक कलर से। ऐसा क्यों किया है मैंने?
वैसे तो माइटोसिस में भी दिखा सकते थे, क्योंकि हमारी सेल में तेईस क्रोमोसोम कहाँ से आए हैं? मम्मी से आए हैं। तेईस क्रोमोसोम कहाँ से आए हैं? पापा से आए हैं, है ना। चलो यहाँ आते हैं, फिर से इस पर आते हैं। ये देखो, हम बने होंगे, जैसे स्पर्म बना, ये स्पर्म कहाँ जाता है? एग के पास जाता है, ठीक है। ध्यान से सुनना बच्चों, ये स्पर्म गया किसके पास? एग के पास। इनका क्या होता है? इनका होता है फ्यूजन। ये सारा फ्यूजन हमारे में कहाँ होता है? फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट के अंदर। और N प्लस N मतलब स्पर्म प्लस क्या तुम्हारा गेमीट, सॉरी ओवा मिलकर के बनाते हैं जाइगोट। तो जाइगोट N प्लस N दो हैप्लॉइड सेल के फ्यूजन से बना है, तो ये क्या होता है? टू एन। क्या होता है बच्चों? टू एन। और यही टू एन हम फिर क्या लिख सकते हैं? Forty six. तो एक फीमेल बॉडी के अंदर डिप्लॉयड सेल बना फोर्टी सिक्स। अगर इस डिप्लॉयड सेल में Meiosis हो जाता तो फिर से तेईस पे हम चले जाते, हमें नहीं चाहिए था, हमें डिप्लॉयड सेल ही चाहिए था। तो इसीलिए इस जाइगोट ने Meiosis नहीं किया है, उसने माइटोसिस करके हमें बड़ा किया है। बट बट बच्चों, ये जब बड़ा हो जाएगा, चाहे मेल बने चाहे फीमेल बने, इनको बनाना तो गैमीट है ना, तो गैमीट बनाने के लिए इनको तो Meiosis करनी पड़ेगी, करनी पड़ेगी ना। तो जैसे हम भी बने हैं, हम किससे बने हैं? हम सब जाइगोट से बने हैं। और अभी हमने देखा कि जाइगोट मेल और फीमेल के फ्यूजन से बना है। दैट मीन्स ये जाइगोट कल को आगे जाके चाहे मेल बनाए या कल को आगे जाकर के फीमेल बनाए, इसका आधा कहाँ से आ रहा है? पापा से। और आधा क्रोमोसोम कहाँ से आ रहा है? मम्मी से, है ना। लिखती हूँ, this half is coming from papa, this N is coming from mummy. तो जो मम्मी वाला क्रोमोसोम होता है, मम्मी वाले क्रोमोसोम को क्या बोलते हैं? मेटर्नल क्रोमोसोम, मेटर्नल क्रोमोसोम। और पापा से जो हमें क्रोमोसोम मिला है स्पर्म के थ्रू, तेईस क्रोमोसोम उनसे भी मिला है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? Paternal chromosome. तो हमारे हर सेल में बच्चों जो हम तेईस पेयर्स बोलते हैं ना, उसमें से तेईस मम्मी से आया है, तेईस पापा से आया है, तो और उन्हीं का बनता है सेट्स, है ना। समझ में आया? और इसीलिए हम बोलते हैं कि हमारे पास हर क्रोमोसोम के दो धागे हैं, क्रोमोसोम वन के भी दो, क्रोमोसोम दो के भी दो, क्रोमोसोम तीन के भी दो, टिल ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम। तो उन्हीं दो में से एक आया है मम्मी से, एक आया है पापा से। तो उनको अलग-अलग कलर से दिखाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पिंक और एक येलो से दिखा रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे बच्चों, यहाँ पर हमने देखा कि वो क्रोमेटिन के फॉर्म में दिख रहे हैं, क्लियर है। अब हम जब नेक्स्ट स्टेज में जाएंगे तो इनकी हो जाती है कंडेंसेशन, और कंडेंसेशन के बाद तुम्हें वो क्रोमोसोम इस फॉर्म में दिखाई देने लगता है। ये देखो, This is also chromosome 1, this is also chromosome 1। अब जो ध्यान फरमाने वाली बात है बच्चों, हमारे पास सिर्फ क्रोमोसोम 1 नहीं है, बट मैं आपको सिर्फ यही क्रोमोसोम 1 बना करके दिखा रही हूँ because it is not possible to draw the entire 23 pairs of chromosome. ठीक है, हम सिर्फ डायग्राम ही डायग्राम बनाते चले जाएँगे, फिर समझ, कब समझेंगे, पता नहीं कितना लंबा लेक्चर हो जाएगा, है ना। इसीलिए हम सिर्फ एक ही क्रोमोसोम के रिस्पेक्ट में समझने की कोशिश करते हैं, पहली बात। दूसरी बात, अभी हमने देखा कि पिंक धागे के फॉर्म में पड़ा हुआ था, ऑरेंज भी धागे के फॉर्म में पड़ा हुआ था। उन धागे को क्या बोलते हैं? क्रोमैटिन। बट वो क्रोमैटिन की कंडेंसेशन वहाँ से शुरू हो गई थी, अब ये तुम्हें क्रोमोसोम में दिखाई देने लगे हैं। अब यार एक चीज सोचो, धागे तो 1 के भी, 2 के भी, 3 के भी, 4 के भी, 5 के, 12, 23 के पड़े होंगे, है ना, हर क्रोमोसोम के धागे पड़े होंगे। तो होता क्या है, जब कंडेंसेशन होती है ना, तो ये अपने अपने पार्टनर के साथ अलाइन होते हैं, है ना। जैसे कहीं गेम खेलने जा रहे हो तो पेयर में वो गेम खिलाना चाहते हो, ऐसा थोड़ी है कि तुम अप-, तुम्हारी वाइफ, तुम्हारी वाइफ तो बाद में जाके बनेगी <laughs> ऑब्वियसली। जैसे मान लो अपने घर में की बात करें तो मम्मी पापा के साथ जाके खड़ी होंगी ना, किसी और के साथ जाके तो खड़ी नहीं हो जाएँगी अगर पेयर्स में, कपल्स के बीच में गेम है। सिमिलरली जब कंडेंसेशन होती है तो सब अपना अपना पार्टनर ढूंढते हैं। क्रोमोसोम 1 अपना पार्टनर ढूंढता है, क्रोमोसोम 2 अपना पार्टनर ढूंढेगा, और सब पार्टनर पार्टनर को लेकर के एक साथ खड़े हो जाते हैं किस स्टेज में? जाइगोटिन स्टेज में, ठीक है। और इस पेयरिंग को हम क्या बोलते हैं? इस पेयरिंग को हम बोलते हैं सिनेप्सिस। तो जाइगोटिन में क्या हुआ? क्रोमोसोम विजिबल हो गया है, क्रोमोसोम विजिबल हो गया है, पहली बात। बट क्या ये क्रोमोसोम डायाड फॉर्म में विजिबल है? नहीं, ये क्रोमोसोम किस फॉर्म में है? मोनाड फॉर्म में है अभी। ये क्रोमोसोम भी किस फॉर्म में है? मोनाड फॉर्म में है। बट दोनों है तो क्रोमोसोम 1 के ही सेट ना, पेयर जो हुआ है, तो इस पेयर्ड सेट को, इस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं बाइवेलेंट। क्या बोलते हैं बच्चों? बाइवेलेंट। बाई क्यों बोल रहे हैं? बाई क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि इस पूरे के पूरे स्ट्रक्चर में क्रोमोसोम कितने हैं? दो, ठीक है। इस पेयर्ड स्ट्रक्चर को हम बाइवेलेंट बोल रहे हैं। और इस बाइवेलेंट का मतलब क्या है? एक पेयर्ड क्रोमोसोम। मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ जैसे तुम्हें इजी हो जाए समझने में, है ना। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? Chromosome visible. दूसरी चीज जो हम लिखेंगे कि यहाँ पर सेम सेम क्रोमोसोम पेयरिंग हो रही है, तो हम इसको कैसे लिखते हैं? Pairing of same same chromosome. और याद करो यार, हमने पढ़ा हुआ है सेम सेम क्रोमोसोम को हम होमोलोगस बोलते हैं, तो क्यों ना इसको ऐसे ना लिख लें, pairing of homologous chromosome.
Pairing of homologous chromosome, ठीक है। इस पेयरिंग को क्या बोलते हैं? Pairing is known as synapsis. तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सिनेप्सिस किस स्टेज में हो रही है बच्चों, तो सिनेप्सिस कहाँ हो रही है? सिनेप्सिस हो रही है इस स्टेज में। और हमने देखा था इस तरीके का सिनेप्सिस माइटोसिस में नहीं हुआ था, ठीक है। ये किसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है? Meiosis का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। और after synapsis, after synapsis the complex structure which is formed, complex structure, ऐसे नहीं लिखते, the complex structure, या तुम जो पेयरिंग हुई है पेयर्ड स्ट्रक्चर से समझ सकते हो, the paired structure is known as what? Bivalent. What it is known as? Bivalent. तो अगर आपसे पूछा जाए बच्चों इस डायग्राम को देखते हुए कि यहाँ पर कितने बाइवेलेंट बने, तो इस ओवरऑल को हम बोल रहे हैं ना, इस ये जो पूरा स्ट्रक्चर बना, ये जो पूरा पेयरिंग हुआ, ये जो पूरा पेयर्ड स्ट्रक्चर था, उसको हम एक बाइवेलेंट बोल रहे हैं। So this is one bivalent. इस डायग्राम के अकॉर्डिंग नंबर कितना है? वन। अब इस बाइवेलेंट में क्रोमोसोम कितने हैं? क्रोमोसोम वन के दो सेट हैं। तो कंफ्यूज मत होना। जैसे अगर आपसे पूछा जाए कि एक ह्यूमन सेल है, ह्यूमन सेल जब Meiosis करेगा तो जब वो जाइगोटिन स्टेज में जाएगा तो बाइवेलेंट कितने बनेंगे यार? बाइवेलेंट क्या है? पेयर्ड स्ट्रक्चर ही तो है। तो अगर हमारे पास 46 क्रोमोसोम होते हैं तो पेयर्ड कितने बनेंगे? 23। इसीलिए तो हम बोलते हैं 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम, और 23 46 का आधा ही है ना। तो अगर हम यहाँ से थोड़ा दिमाग लगाएँ तो हम सीधा सीधा ये समझ सकते हैं कि ये जो बाइवेलेंट बनता है बच्चों, that is nothing, जितना भी नंबर ऑफ क्रोमोसोम होगा, जितना भी नंबर ऑफ क्रोमोसोम होगा उसका क्या कर दोगे? आधा। जैसे अगर 100 क्रोमोसोम के लिए पूछा जाए कि बाइवेलेंट कितने बनेंगे, तो bivalent would be, bivalent would be 50, ठीक है, क्योंकि 100 का पेयर कितना आएगा? 50 पेयर ही तो आएगा यार। तो बाइवेलेंट कुछ भी नहीं है, it is the paired structure, और इस पेयरिंग को हम बोलते हैं सिनेप्सिस, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट चीज, ये आए हैं जोड़े में, अपना अपना पार्टनर ढूंढ करके जोड़े में आए हैं, तो यार इनकी कोई मदद करता है। मदद कौन करता है? इनके बीच में एक कॉम्प्लेक्स बनता है, उस कॉम्प्लेक्स का नाम है, उस कॉम्प्लेक्स का नाम होता है सिनेप्टोनिमल, Synaptonemal complex. तो अगर आपसे ये भी सवाल पूछा जाए कि सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स कहां पर बनता है, so that gets formed during which phase? Zygotene stage. इसका काम क्या है आप नेक्स्ट स्टेज में पढ़ोगे, ठीक है बच्चों। तो ये सारी कहानी किसकी हो गई? जाइगोटिन की। जाइगोटिन के बाद हम नेक्स्ट स्टेज, स्टेज चल, पर चलते हैं, दैट इज पैकेटिन। पैकेटिन में क्या हो रहा है, अभी भी देखो सेंट्रोसोम अभी पोल्स पर नहीं पहुंचे, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अभी डिसइंटीग्रेट नहीं हुई है, जो भी चीजें हो रही हैं that is with respect to chromosome only. Chromosome में ही तुम्हें चेंज दिखाई दे रहा है। पहले क्रोमेटिन के फॉर्म में थे, फिर बाइवेलेंट के फॉर्म में आ गए, मोनाड के फॉर्म में आ गए, डायाड अभी भी नहीं था। बट अब इस स्टेज में क्या होगा, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। एक पिंक वाला क्रोमोसोम था, बना लो, और एक ऑरेंज या येलो, ठीक है। ये भी क्रोमोसोम वन है, ये भी क्रोमोसोम वन है, तो यहाँ पे भी क्रोमोसोम वन है, बट ये क्रोमोसोम वन किस फॉर्म में अब दिखाई दे रहा है? This is visible in the form of dyad and this is also visible in the form of dyad, जो इससे पहले वाले स्टेज में दिखाई नहीं दे रहे थे। और ओवरऑल, ओवरऑल दो डायाड चिपके पड़े हैं, तो इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे टेट्राड। दो डायाड क्या हो गए? टेट्राड ही तो हो गए, क्योंकि चिपके हुए हैं, वन टू थ्री फोर, ठीक है। दैट मीन्स हम ये कह सकते हैं, हम ये कह सकते हैं बच्चों कि जो बाइवेलेंट था, बाइवेलेंट मतलब वो जो पेयर्ड स्ट्रक्चर थे, is now clearly, is now clearly visible as tetrad, is now clearly visible as tetrad, ठीक है। अगर तुम एनसीईआरटी पढ़ोगे ना तो इस बाइवेलेंट को ही क्या लिखा हुआ है इन्होंने, इस बाइवेलेंट को ही लिखा हुआ है that it is known as tetrad. But यहां पर हम टेट्राड देख नहीं रहे, होगा भले बट दिख नहीं रहा है सेल के अंदर। तो अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि टेट्राड या बाइवेलेंट बनते कहाँ हैं, तुम ये वाले स्टेज मार्क करोगे। बट अगर आपसे पूछा जाए कि बाइवेलेंट टेट्राड के फॉर्म में अपीयर कब होते हैं, तो तुम ये वाली स्टेज मार्क करोगे। दो अलग-अलग क्वेश्चन है, ठीक है। Bivalent is clearly visible as tetrad in this phase. अब तुम्हें याद रखना है बच्चों कि पैकेटिन का कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है। पैकेटिन वो स्टेज होती है जहां पर crossing over take place, very important, crossing over take place. और क्रॉसिंग ओवर क्या होता है बच्चों? क्रॉसिंग ओवर होती है exchange of genetic material, Exchange of genetic material. अब थोड़ा सा अपने अंडरस्टैंडिंग को और ब्रॉड करते हैं, ठीक है, और ब्रॉड करते हैं, एक फ्रेश पेज लेते हैं, ठीक है। यहां पर हमने बनाया हुआ है क्रोमोसोम वन, ठीक है, और ये हमने बनाया हुआ है क्रोमोसोम वन का दूसरा होमोलॉगस सेट। ये दोनों क्रोमोसोम होमोलॉगस हैं, क्यों? क्योंकि ये दोनों क्रोमोसोम वन के ही सेट्स हैं। ये चिपके क्यों हुए हैं? क्योंकि इनकी पिछले स्टेज में पेयरिंग हो रखी थी और पेयरिंग कैरेक्टरिस्टिक होता है Meiosis का। पेयरिंग क्यों किया था इन्होंने? इनको आपस में अपना मटेरियल एक्सचेंज करना था। ये अपना कुछ सेगमेंट पिंक वाले को देगा, पिंक वाला अपना कुछ सेगमेंट ऑरेंज वाले को देगा, और इसी एक्सचेंज को गिफ्ट दिया गिफ्ट लिया, इसको हम बोलते हैं crossing over. But crossing over किसके किसके बीच में होगी? अब थोड़ा सा और समझो। हमने बोला कि ये जो वन और वन है, these are what? Homologous chromosome. Same set है ना, तो सेम सेट है तो क्या होगा? Homologous chromosome. अब होमोलोगस क्रोमोसोम, अगर मैं पिंक वाले क्रोमोसोम की बात करूं तो इस पिंक वाले क्रोमोसोम का ये क्रोमैटिड नंबर वन है, दिस इज क्रोमैटिड वन, ध्यान से सुनना बच्चों, this is chromatid one, this is chromatid two, this is chromatid three, this is chromatid four, है ना। तो हमने सिस्टर क्रोमैटिड और नॉन सिस्टर क्रोमैटिड भी समझ रखा था। तो अगर मैं क्रोमैटिड वन लिखूं और क्रोमैटिड टू लिखूं, तो क्रोमैटिड वन और chromatid two since they share the same centromere, इनको क्या बोलते हैं बच्चों? Sister chromatid. Similarly chromatid three हो या क्रोमैटिड फोर हो, since they share the same centromere, तुम इनको क्या बोलोगे? इनको भी सिस्टर बोलोगे, ठीक है। अब मैं बात करूं क्रोमैटिड टू की और क्रोमैटिड थ्री की। क्रोमैटिड टू और क्रोमैटिड थ्री का सेंट्रोमियर अलग-अलग है, टू वाले का ये है, थ्री वाले का ये है, तो ये क्या बन जाते हैं? Non sister. सिमिलरली वन और थ्री ले लो, वन और थ्री ले लो, वन और फोर ले लो, या टू और फोर ले लो, ये भी सारे के सारे क्या हैं? Non sister. क्यों? क्योंकि इनका जो सेंट्रोमियर है वो डिफरेंट है, ये भी हमने बात पढ़ी हुई है, है ना। तो जो गौर फरमाने वाली बात यह है बच्चों कि जो टू और थ्री वो नॉन सिस्टर है, तो यहां पर क्रॉसिंग ओवर कहाँ हो रही है? नॉन सिस्टर के बीच में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल कि क्रोमोसोम कैसे होते हैं? होमोलोगस, बट क्रोमैटिड कैसे होती है? Non sister. इस बात को हम लिख लेते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि crossing over takes place between non sister chromatid, non sister chromatid of homologous chromosome. कौन से बच्चों? ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हमने पढ़ा था यार कि पिछले में सिनेप्टिमल कॉम्प्लेक्स बन चुका था। सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स होता क्या है? सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स एक जिप लाइक स्ट्रक्चर होता है, जैसे जीन्स में जिप नहीं लगी होती, चेन नहीं लगी होती, उस तरीके का ये स्ट्रक्चर होता है ट्राइलैमेलर। सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स अगर पूछा जाए बना कहाँ था यार, तो बन तो ये पिछले स्टेज ही में गया था, बट प्रॉपरली दिखाई कहाँ पर देता है? प्रॉपरली अच्छे तरीके से ये विजिबल हो जाता है in which stage? In pachytene stage. और सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स का काम क्या है बच्चों, क्यों बने हैं ये? ये बने इसलिए हैं कि दोनों क्रोमोसोम के बीच में ये क्रॉसिंग ओवर करा सके। क्या करा सके बच्चों? Crossing over. यार अब क्रॉसिंग ओवर है तो क्रॉसिंग ओवर भी कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। हमने पढ़ा है ना यार, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो बच्चे आते हैं उनमें वेरिएशंस प्रेजेंट होता है, तो वो क्रॉसिंग ओवर की वजह से प्रेजेंट होता है ना, क्योंकि इनके आपस में एक्सचेंज हो रहा है, जीन्स का एक्सचेंज हो रहा है, है ना। तो क्रॉसिंग ओवर इसलिए इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज, क्रॉसिंग ओवर करा कौन रहा है? क्रॉसिंग ओवर कराने के लिए यार, आ, हाँ, क्रॉसिंग ओवर कराने के लिए सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स के ऊपर तुम्हें दिखाई देते हैं नोड्यूल्स। इन नोड्यूल्स का नाम होता है बच्चों रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स। क्या नाम होता है? Recombination nodules. इन नोड्यूल्स का फंक्शन क्या है? They have which enzyme? Recombinase enzyme. कौन सी एंजाइम बच्चों? रिकॉम्बिनेज एंजाइम। और ये रिकॉम्बिनेज एंजाइम क्या करते हैं? This recombinase enzyme help in recombination. किसमें? They help in recombination. और रिकॉम्बिनेशन का मतलब क्या होता है? Crossing over. रिकॉम्बिनेशन का दूसरा नाम क्या है? क्रॉसिंग ओवर। ठीक है, तो क्रॉसिंग ओवर का मतलब क्या होता है? एक्सचेंज। इसका मतलब इसका सेगमेंट यहाँ जाएगा और इसका सेगमेंट यहाँ आएगा, इसी को बोलते हैं हम क्रॉसिंग ओवर, इसी को हम बोलते हैं रिकॉम्बिनेशन। कौन हेल्प कर रहा है? सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स। क्यों? क्योंकि सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स के पास नोड्यूल्स हैं, कोई कुछ पैकेट्स हैं, और उन पैकेट्स के अंदर क्या प्रेजेंट है? एंजाइम। और यही एंजाइम इधर का माल उधर कर रही है और उधर का माल इधर एक्सचेंज कर रही है। ठीक है, तो ये सारी कहानी कहाँ हुई है यार? ये सारी कहानी हुई है हमारी पैकेटिन स्टेज में, which is very very important stage. ठीक है, अब काम तो निकल गया यार, गिफ्ट तो ले लिया, गिफ्ट दे भी दिया।
पास पास आए क्यों थे? पास पास आए थे एक्सचेंज कराने के लिए, एक्सचेंज हो चुका है तो अब क्या करेंगे, दूर दूर जाना शुरू कर जाएंगे। पास पास आने को अगर सिनेप्सिस बोला था तो दूर दूर जाने को क्या बोलेंगे, डी सिनेप्सिस। तो जैसे ही नेक्स्ट स्टेज शुरू होगी, नेक्स्ट स्टेज का नाम क्या है, डिप्लोटिन। तो डिप्लोटिन में तुम्हें मिलेगा desynapsis. And what is desynapsis? Separation of, separation of paired homologous, paired homologous chromosome. तो ये सवाल PYQ I guess 2017 या 18 में ही पूछा गया था कि वो कौन सी स्टेज है जहां से होमोलोगस क्रोमोसोम की सेपरेशन शुरू हो जाती, बिगिन हो जाती है, तो वो यही स्टेज है। और इस फिनोमिना को क्या बोलते हैं, डी साइनेप्सिस, है ना। और एक चीज देखो, यहां पर, यहां पर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है, यहां पर जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है बच्चों, वो क्या होने लगा है, वो डिसइंटीग्रेट होना शुरू कर दिया है। क्यों? क्योंकि ये सब कुछ अभी प्रोफेज में चल रहा है। प्रोफेज के बाद क्या आता है बच्चों, प्रोफेज के बाद आता है मेटाफेज, और मेटाफेज का एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती। तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है तो तैयारी तो यहीं से शुरू होगी ना। तो देखो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अपने आप को धीरे धीरे तोड़ना शुरू कर चुका है। सेंट्रोसोम भैया अभी तक पोल्स पर ही नहीं पहुंचे हैं, कब से चलना शुरू किया था, तो अभी भी पोल्स पर नहीं पहुंचे हैं, है ना। अब क्या होगा, क्रोमोसोम्स बनाते हैं यार। ये देखो, ये देखो क्रॉसिंग ओवर हुई थी ना, तो क्रॉसिंग ओवर की वजह से तुम्हें इस तरीके का स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, ठीक है। एक सेकेंड, हाँ, क्रॉसिंग ओवर की वजह से तुम्हें इस तरीके का स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। अच्छा, अब मैं ना आपको इस तरीके से समझाती हूँ। मान लो पहले ये एक क्रोमेटिन है पैटर्नल और एक ये दूसरा क्रोमेटिन, सारे अभी उलझे पड़े हैं विद इन न्यूक्लियस, ठीक है। एक मम्मी वाला का हम एग्जाम्पल ले रहे हैं, एक पापा वाले का एग्जाम्पल ले रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास जितने भी क्रोमोसोम्स के सेट है, चाहे वन के हो, चाहे दो के हो, चाहे तीन के हो, they are present in sets, जिसमें से एक आया है मम्मी से, एक आया है पापा से, है ना। अब हो क्या रहा है, जो भी मम्मी और पापा वाला क्रोमोसोम है वो अपना अपना पार्टनर देख करके पेयर अप होने लगेंगे। तो पेयरिंग हुआ, उस पेयर स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, बाइवेलेंट। ये बाइवेलेंट, ये जो धागा है क्रोमोसोम का, ये वाला, ये आया कहाँ से बच्चों, ये आया है एस फेज से। तो एस फेज में इसका डुप्लीकेशन हो रखा है, बट तुम्हें अभी दिखाई नहीं दे रहा। देखो अभी भी तुम्हें दो रॉड्स दिखाई दे रहे हैं, एक ये, एक ये। इस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं बाइवेलेंट, है ना। टोटल हम बाइवेलेंट बोलते हैं, और उस बाइवेलेंट में है कितने धागे, दो रॉड्स दिखाई दे रहे हैं। अब देखो इनके पास रेप्लिकेटेड थ्रेड्स है तो बड़ी छुपा करके रखे हैं, ये जाइगोटिन तक नहीं दिखाएंगे अपना ये रेप्लिकेटेड थ्रेड्स। पर जैसे ही ये किसमें आ जाते हैं, जैसे ही बच्चों ये आ जाएंगे जाइगोटिन स्टेज में, अब देखो तुम्हें कितना दिखाई दे रहा है, वन टू थ्री फोर, टेट्राड। इसीलिए हमने बोला था कि जो पेयर्ड स्ट्रक्चर था अब तुम्हें चार चार धागे के साथ दिखाई दे रहा है, तो हम उसको बोलते हैं टेट्राड। देखो टेट्राड वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब इनमें होगी क्रॉसिंग ओवर। देखो ध्यान से देखना बच्चों हैंड मूवमेंट को, ये देखो बीच में क्या दिखाई दे रहा है, क्रॉसिंग ओवर। तो क्रॉसिंग ओवर होने की वजह से, क्रॉसिंग ओवर का सबूत क्या है, क्रॉसिंग ओवर का सबूत है बीच में ये एक्स शेप स्ट्रक्चर का बनना। ये देखो एक्स की तरह अपीयर हो रहा है ना, तो ये जो एक्स शेप स्ट्रक्चर है ये ये दर्शाता है कि ये वही पॉइंट है जहां पर क्रॉसिंग ओवर हुई है इसके पिछले स्टेज में। तो यहां पर भी देखो तुम्हें एक्स शेप स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, ये देखो ये एक्स शेप स्ट्रक्चर, ये देखो ये एक्स शेप स्ट्रक्चर। इस एक्स शेप स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं, इस एक्स शेप स्ट्रक्चर को बोलते हैं काइज्माटा। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि काइज्माटा कहाँ दिखाई दे रहा है, काइज्माटा दिखाई दे रहा है डिप्लोटिन में। लिख लो chiasmata formation, chias chiasmata, chiasmata formation. What is chiasmata? Chiasmata क्या है? काइज्माटा पहली बात एक एक्स शेप स्ट्रक्चर है जो तुम्हें माइक्रोस्कोप के अंदर दिखाई देता है। उसके अलावा काइज्माटा क्या है? Site, site where crossing over occurred, site where crossing over occurred. और ये क्रॉसिंग ओवर कहाँ हुई थी? पिछले स्टेज में, ठीक है। अब यार एक चीज देखो, तुम्हें इसके पिछले स्टेज में सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स दिख रहा है, है ना, बट इस स्टेज में मैंने सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स नहीं बना रखा। क्यों? क्योंकि सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स सिर्फ पेयरिंग कराने के लिए बने थे, पेयरिंग तो पिछले स्टेज में हो गई है, अब क्या जरूरत है। दैट मींस, दैट मींस जैसे क्रॉसिंग ओवर कंप्लीट किस स्टेज में हो रही है, एंड में ही हो चुकी है। Crossing over is complete now, crossing over is complete now, therefore synaptonemal complex, therefore synaptonemal complex क्या कर जाएगी, डिसॉल्व। क्या कर जाएगी बच्चों, डिसॉल्व, ठीक है, है ना। और ये बात मैंने यहीं पर लिख दी है कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसइंटीग्रेट हो चुका है। क्यों ना मैं आपको एक चीज दिखा दूं फटाफट से, ये देखो, ये देखो, ध्यान से देखना, क्या कर रहे हैं ये, पर्पल वाला है, ब्लू वाला है, पर्पल और ब्लू का पास पास बाइवेलेंट, बाइवेलेंट, लेकिन आपको यहाँ पर ये भी डायाड में दिखाई दे रहा है, इसके पीछे वाला भी डायाड में दिखाई दे रहा है, दैट मीन्स टेट्राड हो चुका है। और जब टेट्राड दिखाई दे जाता है तो ये करते हैं क्रॉसिंग ओवर। तो क्रॉसिंग ओवर देखो पूरा अच्छे प्रॉपर तरीके से दिखा रहा है, इसका सेगमेंट यहाँ गया, ब्लू वाले का सेगमेंट उधर आया, उसके बाद, उसके बाद क्या हो रहा है, ये आप देखो एक्सचेंज होने के बाद क्रोमोसोम्स का फेस इस तरीके से दिखाई देगा। So this is said to be a crossing over. ये क्रॉसिंग ओवर कहाँ हुई थी? ये क्रॉसिंग ओवर हुई थी हमारी पैकेटिन में। तो पैकेटिन में क्रॉसिंग ओवर हो चुकी है, तो अब इनको पास पास रहने की जरूरत नहीं, ये दूर हो जाते हैं, ठीक है। तो आओ चलो वापस से नोट्स पर, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेज चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट स्टेज में हम बात करेंगे सबसे लास्ट स्टेज ऑफ किसकी, प्रोफेज वन की। तो होगा क्या, सेंट्रोसोम सेंट्रियोल्स एकदम बीचों बीच पहुँच चुके हैं, और इसके बाद क्या शुरू होने वाला है, इसके बाद शुरू होने वाला है मेटाफेज। तो मेटाफेज का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है ना कि सेल अपने आप को अलाइन कर लेता है बीचों बीच में, तो उसकी तैयारी भी शुरू हो चुकी है। देखो ये क्रोमोसोम्स आकर के अपने आप को अलाइन कर चुके हैं। जो गौर फरमाने वाली बात है, जस्ट अ सेकेंड, डायग्राम्स बहुत अच्छे से बनाना है, डायग्राम्स इसके सेल्फ एक्सप्लेनेटरी होते हैं। तो हमने यार ये देखा कि पिंक वाला क्रोमोसोम पूरा पिंक नहीं रहा, ऑरेंज वाला क्रोमोसोम पूरा ऑरेंज नहीं रहा। क्यों? क्योंकि उन्होंने आदान प्रदान किया था ना, अपना सेगमेंट पिंक वाले को दिया था, पिंक वाले से सेगमेंट खुद को ले लिया था। तो आदान प्रदान करने की वजह से पिंक वाले का सेगमेंट यहाँ पर पहुँच चुका है और ऑरेंज वाले का सेगमेंट एक्सचेंज होने के बाद उधर पहुँच चुका है। तो ये एकदम वैसे नहीं है जैसे बिल्कुल शुरुआत में थे, क्योंकि ये क्रॉसिंग ओवर के रिजल्ट से बना है। और ये जो स्ट्रक्चर बीचों बीच आकर के लगा है, इसी को हम क्या बोलते हैं, बाइवेलेंट कहते हैं या टेट्राड कहते हैं ओवरऑल, ठीक है। और आप एक चीज देखो, सेंट्रोसोम्स पहुँच चुके हैं, तो सेंट्रोसोम स्पिंडल फाइबर भी बनाना शुरू कर चुके हैं। तो स्पिंडल फाइबर की जो असेंबली है प्रॉपर क्रोमोसोम के पास चिपकने की, वो स्टेज में शुरू हो जाती है। अच्छा, एक चीज देखो, इससे पहले तुम्हें ये एग शेप स्ट्रक्चर काइज्माटा दिखाई दे रहा था, बट इस वाले स्टेज में, कौन सी स्टेज में, डायकाइनेसिस में ये स्ट्रक्चर दिखाई नहीं दे रहा है। क्योंकि हुआ क्या यार, ये एग शेप स्ट्रक्चर बना था काइज्माटा। अब हम बोल रहे हैं यार, इसको मान लो क्रोमोसोम वन का एक सेट, इस वाले को मान लो क्रोमोसोम वन का दूसरा सेट, बीच में जुड़े हुए हैं।
जुड़े हुए हैं क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्रॉसिंग ओवर हुई थी। पहले ये एकदम ऐसे थे, है ना, बट हमने देखा कि डिप्लोटिन में इनका काम खत्म हो चुका है, क्रॉसिंग ओवर खत्म हो चुकी है, तो ये दोनों क्रोमोसोम सेपरेट कर रहे हैं। देखो मैं यहाँ से ध्यान से सुनना, सेपरेट कर रहे हैं, सेपरेट तो कर रहे हैं बट काइज्माटा से ये सेपरेट नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि वहीं से इनकी क्रॉसिंग ओवर हुई थी। बट धीरे धीरे यार सेपरेट तो करना है ना, क्योंकि Cell Division है, Cell Division में क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं। तो डायकाइनेसिस में क्या होता है, धीरे धीरे क्योंकि सेपरेट करते हैं, देखो काइज्माटा ध्यान से देखना, काइज्माटा जब ये क्रोमोसोम सेपरेट करेगा तो काइज्माटा भी तो दूर जा रहा है, और काइज्माटा वो एक शेप स्ट्रक्चर अब एकदम एंड में आ गया, देखो टर्मिनल्स पर आ गया, दिखाई दे रहा है। तो इसी फिनोमिना को, क्योंकि काइज्मेटा फिसल रहा है, क्यों फिसल रहा है, स्लिप हो रहा है ना, क्यों? क्योंकि ये जो दोनों क्रोमोसोम्स हैं वो दूर दूर जा रहे हैं, और दूर दूर जाने की वजह से जो काइज्माटा पहले सेंटर पर था, एक्स शेप स्ट्रक्चर में दिखाई दे रहा था, वो फिसल के एकदम किनारे पर आ गया, टर्मिनल्स पर आ गया, और इसीलिए इस फिनोमिना को क्या बोलते हैं, terminalization of chiasmata, terminalization of, terminalization of chiasmata. That means chromosomes पूरे सेपरेट होने की तैयारी में हैं, बट वो कहां से अभी तक पूरी तरीके से सेपरेट नहीं हो पाए, यही एक्सचेंज वाले पोर्शन से जहां पर इन्होंने अपना मटेरियल एक्सचेंज कर रखा है, बस वहां से थोड़ा बहुत जुड़े हुए हैं, अदरवाइज बाकी सेपरेशन हो चुकी है। ठीक है, तो ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर है काइज्माटा का टर्मिनलाइजेशन। स्पिंडल फाइबर की असेंबली होना शुरू हो चुकी है क्योंकि नेक्स्ट है मेटाफेज, और मेटाफेज की तैयारी में है ये सेल, इसीलिए इसको बोलते हैं ट्रांजिशन टू मेटाफेज 1। ठीक है, तो यार हमने देखा, जैसे यार इसको कैसे समझे, जैसे स्कूल में तुम जब जाते हो छोटी क्लासेस में, या तुमने स्कूल चेंज किया है, मम्मी पापा किसी कोई गवर्नमेंट जॉब है उनका ट्रांसफर हुआ है, तो यार नई जगह जाते हो, ठीक है, या तुम एक मान लो कोचिंग सेंटर पे जा रहे हो, ठीक है, जैसे पाठशाला के बच्चे हैं, क्या होता है जब आप कॉल या नॉर्मल से ले लेते हैं, मेडिकल कॉलेज, अच्छा सोचते हैं यार तुम सारे लोग मेडिकल कॉलेज में एडमिशन ले चुके हो, वहां पर नए नए लोग आएंगे यार, तो शुरुआत में तुम एक दूसरे को देख लेगा ये क्या है, है ना, तुम एक दूसरे से बात नहीं करोगे, पर धीरे धीरे जब ज्यादा टाइम हो जाता है तो बॉन्डिंग बनने लगती है, वहां पे तुम्हें एक मिल जाएगा पक्का दोस्त, है ना। अब तुम हर दिन कोशिश करोगे कि उस पक्के दोस्त के साथ ही बैठना है। तो जब जानते नहीं थे, अलग अलग थे, तो that was a leptotene stage. जब तुम्हें उस पक्के दोस्त की पहचान हो जाती है, तुम हर दिन चाहोगे उसी के साथ पेयर होकर के बैठना, तो वो कौन सी स्टेज है, वो है हमारा जाइगोटिन स्टेज। अब क्या होगा यार, और मित्रता मतलब जो दोस्ती है वो और गहरी होगी। बर्थडे आया और भी कुछ चीजें आई, तुम्हें एक दूसरे का बर्थडे सेलिब्रेट करना है और साथ में मिलेंगे गिफ्ट्स, कुछ गिफ्ट्स तुम उसको दोगे, कुछ तुम्हें इन रिटर्न मिलेगा। तो गिफ्ट्स देने वाले पीरियड कौन सा हो गया, पैकेटिन, ठीक है। यार गिफ्ट दे दिया, काम तो निकल गया। अब मान लो तुम्हारी बहुत गहरी लड़ाई हो गई है, तो तुम क्या होगे? सेपरेट होगे। बट लड़ाई होने के बाद तुरंत से तो सेपरेट होता नहीं यार, थोड़े बहुत तो इमोशंस जुड़े होते हैं। तो वो इमोशंस कहाँ से जुड़े होते हैं? काइज्माटा से। तो डिप्लोटिन में भी क्रोमोसोम सेपरेट होने होने लगा था, बट वो सिर्फ किस पॉइंट से जुड़ा हुआ था? काइज्माटा से जुड़ा हुआ था। सिमिलरली तुम भी सेपरेट होने लगते हो, बट थोड़े बहुत इमोशंस तुम्हारे रहते हैं जहां से तुम सेपरेट पूरी तरीके से नहीं हो पाते। बट यार सेपरेट तो होता है, होना ही है ना, बहुत भयंकर लड़ाई हो चुकी है। नेक्स्ट स्टेज में तुम गए, बिल्कुल सेपरेट हो चुके हो, बस एकदम कगार पर है बॉन्ड, बॉन्ड तुम्हारा फ्रेंडशिप का टूटने का। तो वो कौन सा स्टेज है? वो है हमारा डायकाइनेसिस। तो जो नोटिस करने वाली बात यह है बच्चों, लड़ाई हो तुम्हारी हो चाहे क्रोमोसोम की हो, गिफ्ट्स नहीं देते यार। ऐसा थोड़ी तुम्हारी लड़ाई होगी तो भाई चल मेरे गिफ्ट लौटा, मेरे गिफ्ट वापस कर, ऐसा तो कोई नहीं करता। क्रोमोसोम्स भी नहीं करते, गिफ्ट तो लेकर के जाएंगे। तो देखो गिफ्ट दिया हुआ है ऑरेंज वाले ने इसका और पिंक वाले ने ऑरेंज का, गिफ्ट्स इनके पास भी अभी हैं, गिफ्ट्स नहीं वापस करने हैं, इन्हीं गिफ्ट्स के साथ आगे जाएंगे हम, दूसरी फ्रेंडशिप करेंगे, है ना। तो आगे चलते हैं यार। अब ये कहाँ पहुंच चुका है? मेटाफेज वन में। मेटाफेज वन में क्या होता है? कैरेक्टरिस्टिक जो फीचर है यार मेटाफेज वन का, क्रोमोसोम्स की alignment towards which side? Towards equator. तो हमने भी बना लिया। तुम अब सोच रहे होगे इससे पहले वाले स्टेज में और इस स्टेज में डिफरेंस क्या है। इससे पहले वाले स्टेज में ये कहीं ना कहीं तो जुड़े हुए थे, बट इस स्टेज में देखो वो मित्रता बिल्कुल टूट चुकी है और अपने अपने गिफ्ट्स के साथ ही अलग हो चुके हैं, है ना। और इस अलाइनमेंट को हम क्या बोलते हैं? इस अलाइनमेंट को हम बोलते हैं कॉन्ग्रेशन। हमने माइटोसिस में भी पढ़ रखा था बच्चों। तो इनके माइटो मतलब इस वाले मेटाफेज वन में और माइटोसिस के मेटाफेज वन में डिफरेंस क्या है? वहां पर हमने ये नहीं पढ़ा था कि पेयर्ड स्ट्रक्चर प्लेट्स पर आते हैं, वहां पे तुमने सिर्फ पढ़ा था जितने भी क्रोमोसोम है एक मेटाफेजिक प्लेट पर अरेंज हो जाते हैं। बट यहां पर किसकी पेयरिंग हो रही है? Pairing of bivalent. बाई क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ये दोनों पेयर्ड स्ट्रक्चर की अलाइनमेंट हो रही है, ठीक है। At which plate? At metaphasic plate. वहां पर आपको एक ही मेटाफेजिक प्लेट दिखाई दे रही होगी, बट क्योंकि यहां पर दो हैं, एक पिंक वाला एक ऑरेंज वाला, तो यहां पर कितने मेटाफेजिक प्लेट के नंबर हैं? दो नंबर है, ठीक है। तो ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर है मेटाफेज वन का। How it is different from mitosis, क्योंकि माइटोसिस में एक ही प्लेट होती है, वहां पे एक ही क्रोमोसोम का, मतलब जितने भी क्रोमोसोम हो वो एक ही प्लेट में आकर के अरेंज होते हैं, क्योंकि एज सच वहां पर पेयरिंग सिनेप्सिस वगैरह नहीं होती। यहाँ पर हम बाइवेलेंट का जिक्र करते हैं। और कितने मेटाफेजिक प्लेट बनती है? दो, ठीक है। और स्पिंडल फाइबर काइनेटोकोर के अराउंड आकर के अपने आप को अटैच करवा लेता है। तो लिख लो, attachment of attachment of spindle fibers Attachment of spindle fibers to kinetochore, to kinetochore, ठीक है, ये हो गई बात। अब क्या होगा, ये सेल नेक्स्ट स्टेज में जाएगी। नेक्स्ट स्टेज क्या होता है, एनाफेज वन का। एनाफेज वन में क्या होगा बच्चों, एनाफेज वन में तो बेसिक तो नहीं बदलेगा। बेसिक में क्या होता है, बेसिक में ये होता है कि सेपरेशन तो यहाँ पे भी होगी, बट अभी हम डिफरेंस भी देखेंगे। जस्ट अ सेकेंड, गिफ्ट्स बना दिए, गिफ्ट्स बनाना बहुत जरूरी है, बना दिया देखो गिफ्ट, ठीक है। अब स्पिंडल फाइबर्स का काम क्या होता है, इनको खींचना, तो खींच रहा है, खींच करके इस वाले को इस पोल पर लेकर के जाएगा, दूसरे वाले को दूसरे पोल पर लेकर के जाएगा, है ना। हो क्या रहा है, जो क्रोमोसोम की सेपरेशन डिप्लोटीन से शुरू हुई थी, अब यहाँ पर ये बिल्कुल सेपरेट होने लगे हैं, ये वाला उधर वाले पोल पर, ये वाला इधर वाले पोल पर। But how it is different from anaphase of mitosis? Notes खोल करके बैठो और देखो डायग्राम बच्चों। जब हमने पढ़ा था एनाफेज तो वहां पर सेंट्रोमियर की स्प्लिटिंग होती थी और क्रोमैटिड सेपरेट होता था, बट यहाँ पे क्रोमैटिड नहीं सेपरेट हो रहा, entire chromosome is getting separated, homologous chromosome is getting separated. तो लिख लेते हैं homologous chromosomes start moving to opposite pole, they start moving to opposite pole. मतलब अब पेयरिंग वेयरिंग बाइवेलेंट गया बाहर में, ये इंडिविजुअली क्या कहलाए जाएंगे अब, क्योंकि अब ये पोल्स पर चलना शुरू कर दिए हैं, तो now they will be called as univalent. और इस यूनिवेलेंट में कौन सा क्रोमोसोम है, डायाड, और इस डायाड के पास कितने क्रोमैटिड्स हैं, दो क्रोमैटिड्स हैं। दैट मीन्स ये वाला इस पोल पर जाएगा और ये वाला इस पोल पर जाएगा, और यही वाला क्रोमोसोम फिर एक डॉटर सेल में पहुंच जाएगा और ये वाला क्रोमोसोम एक डॉटर सेल में पहुंच जाएगा, ठीक है। तो होगा क्या, अभी तुम एक ही सेल के अंदर दो क्रोमोसोम देख रहे हो, डिप्लॉयड है क्योंकि, है ना, बट जब ये आगे जाके प्रोसीड करेगा डिवीजन में तो एक एक क्रोमोसोम एक एक सेल में जाएगा, तो हैप्लॉइड बन जाएगा। तो अगर आपसे पूछा जाए सवाल कि एक्चुअल रिडक्शन क्रोमोसोम में कहां शुरू हुई थी, तो actual reduction in number of chromosome, in number of chromosome begins in this phase, क्योंकि चलना तो यहीं पर शुरू करते हैं ना पोल से। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो आपने लिखनी है, centromere does not split, Centromere does not split and chromatids and chromatids do not separate and chromatids do not separate. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो सवाल आता है इसमें डिफरेंस और एनाफेज ऑफ माइटोसिस में डिफरेंस, तो यही डिफरेंस है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। अब एनाफेज में सेपरेट पोल्स पर पहुँच रहे हैं, ये वाला इधर पहुँच जाएगा, ये वाला इधर पहुँच जाएगा, दैट मीन सेल कहाँ पहुँच जाएगी, टेलोफेज वन में। तो टेलोफेज वन में क्या होता है, क्रोमोसोम्स जो सेपरेट हुए थे they reach their respective poles, poles पर पहुँचा दिया। साथ ही साथ बच्चों आपको क्या दिख रहा है, जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन गायब हुआ था वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन दोबारा से रीअपियर होना शुरू कर दिया है, दे हैव स्टार्टेड रीअपियरिंग। अगर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आएगा तो न्यूक्लियोलस, गोल्जी, ईआर सब आ जाएँगे। सेंट्रोसोम अपना अपना एक एक न्यूक्लियस के साथ चिपक गया है। स्पिंडल फाइबर धीरे धीरे खत्म होने लगेंगे क्योंकि सेपरेशन करा दी, उनका काम खत्म हो चुका है। दो सेल्स बनने की तैयारी शुरू हो रही है, तो डायोड ऑफ सेल्स। अब इसमें और उस वाले टेलोफेज में क्या फर्क है, उस वाले टेलोफेज में क्रोमैटिड्स पहुँचे थे, इस वाले में पूरा का पूरा क्रोमोसोम पहुँचा है। कैसा क्रोमोसोम, यूनिवेलेंट क्रोमोसोम, क्योंकि अब पेयरिंग खत्म हो चुकी है। ठीक है, पेयरिंग बिल्कुल खत्म हो चुकी है। अब इंडिविजुअली ये यूनिवेलेंट के फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहे हैं। यूनि मतलब एक ही आपको दिखाई दे रहा है ना यहाँ पर। ठीक है, और, और डिफरेंस क्या है यार, कि वहाँ पर हमने पढ़ा था कि क्रोमोसोम पूरी तरीके से क्रोमैटिन के फॉर्म में आ जाता है, उसी क्रोमैटिन में जो हमें इंटरफेस के दौरान दिखाई देता है। यहाँ पर वैसा नहीं होता, क्रोमोसोम्स अनकॉल तो जरूर होंगे, एनसीईआरटी की लाइन है कि ये एकदम वैसे से नहीं दिखाई देंगे जैसा इंटरफेस में दिखने चाहिए। क्यों? क्योंकि इनको भी वन सेट ऑफ Meiosis और करनी है। तो ये एनसीईआरटी की लाइन है, याद रखना। ठीक है, अब क्या होगा, टेलोफेज वन के बाद it will reach to the cytokinesis one. ठीक है, यहाँ पर देखो टेलोफेज अभी पूरा खत्म भी नहीं हुआ था, बट फरो फॉर्मेशन शुरू हो चुकी थी, क्योंकि it would be followed by a cytokinesis one. Cytokinesis one में क्या होता है, एक सेल के अंदर दो न्यूक्लियस बन करके तैयार है, बट साइटोप्लाज्म अभी भी सेम है, तो साइटोप्लाज्म का भी बंटवारा कर दो, होगा क्या, ये देखो फरो और गहरी होती जाएगी और एक टाइम ऐसा आएगा कि ये डिवाइड कर जाएगी and it will form two daughter cell with their own chromosome. Gift वाले क्रोमोसोम देखो बना भी दिए, डायग्राम बनाना है बच्चों, ओहो सॉरी, ये देखो, ठीक है, दो डॉटर सेल हमें बन करके तैयार हो गई हैं, ठीक है। एकदम मैंने क्रोमेटिन के फॉर्म में नहीं दिखाया है क्योंकि इनको वन सेट ऑफ डिवीजन और अभी खत्म करना है, बट क्योंकि ये दो डॉटर सेल जो बन के आए यार, इनके पास अब एक ही सेंट्रोसोम सेंट्रियोल है, तो इनको दोबारा से प्रिपेयर करना पड़ेगा अपने आप को। इन्होंने जो भी आरएनए प्रोटीन पहले बनाया था वो सारा Meiosis I करने में खर्च हो चुका है। तो अब ये जाते हैं इंटरकाइनेसिस में, जो बहुत एक छोटी सी स्टेज होती है, जहां पर, जहां पर क्या होता है, आओ पढ़ते हैं जहां पर क्या होता है। जैसे second, hmm, interkinesis, it is just like interphase, है ना, इसीलिए इसको इंट्रामियोटिक इंटरफेस बोलते हैं। इंट्रा क्यों? क्योंकि ये दो Meiosis के बिटवीन हो रही है, मतलब Meiosis के अंदर ही चल रही है, दोबारा से सेल को इंटरफेस में नहीं जाना, उधर ही उधर हो गई, तो इंट्रामियोटिक इंटरफेस। और साथ ही साथ इंटरफेस जैसा सब कुछ होगा, लाइक आरएनए एंड प्रोटीन की सिंथेसिस, लाइक सेंट्रियोल की synthesis, everything will happen just like, just like interphase, except two things. दो चीजें नहीं होंगी इसमें, कौन कौन सी? ना डीएनए की सिंथेसिस होगी, ना हिस्टोन की सिंथेसिस होगी। अब दोबारा से डीएनए और हिस्टोन बनाने की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं है बच्चों? उसका भी रीजन सुन लो, उसका भी रीजन सुन लो, डज नॉट टेक प्लेस, उसका भी रीजन सुन लो, जैसे सेकंड, ये देखो, हाँ ये देखो, क्योंकि जब Meiosis I के बाद सेल निकल करके आया है तो ऑलरेडी कंटेंट बहुत हाई है, ऑलरेडी रेप्लिकेशन हो रखी है, देखो ना रेप्लिकेटेड थ्रेड्स तो दिखाई दे रहे हैं ना, तो दोबारा से रेप्लिकेशन की जरूरत थोड़ी है। और जब रेप्लिकेशन नहीं हुआ, डीएनए और नहीं बना, तो डीएनए को पैकेज करने वाली प्रोटीन भी नहीं चाहिए। इसीलिए जब Meiosis I खत्म करने के बाद ये इंटरकाइनेसिस में एंट्री मारते हैं तो इनको इतनी ज्यादा डीएनए की जरूरत ही नहीं है, इसीलिए इंटरकाइनेसिस में ना डीएनए बनता है ना हिस्टोन बनता है। ठीक है बच्चों, तो ये हमारी कहानी खत्म हुई है किसकी? साइटोकाइनेसिस 1 की। और साइटोकाइनेसिस 1 खत्म, तो अब इसके बाद क्या शुरू हो जाएगा? इंटरकाइनेसिस। इंटरकाइनेसिस खत्म, जहां पर वो दोबारा से प्रिपेयर करते हैं तो शुरू हो जाएगी Meiosis सेकेंड। ठीक है, तो आज जो हमने पढ़ा है बच्चों, that is just a meiosis 1। एक Lecture और जब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे तब हम उसमें देखेंगे कि Meiosis 2 किस तरीके से कंप्लीट होती है। अच्छा, एक और चीज, जब हम बोल रहे थे, जब हम जिक्र कर रहे थे ये वाले स्टेज के बारे में कि हमारे पास एक पिंक वाला, चाहे पिंक वाले को मैटरनल ले लो चाहे येलो वाले को मैटरनल ले लो, किसी को भी कुछ भी ले सकते हो, ठीक है। तो जब ये मेटाफेज में अपने आप को अलाइन करते हैं ना, जस्ट जस्ट सेकेंड, इस तरीके से, इस तरीके से, तो ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि पिंक वाला मतलब मम्मी वाला ही ऊपर होगा क्रोमोसोम या पापा वाला नीचे होगा, कोई भी क्रोमोसोम ऊपर नीचे हो सकता है, रैंडम अरेंजमेंट होती है, ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि मैटरनल ऊपर होगा या पेटर्नल होगा। That arrangement is very random, कोई भी ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। तो यस, दिस इज हाउ एक सेल अभी Meiosis I करके दो डॉटर सेल बनाई है बच्चों। अब इसके लिए क्यों ना हम एक वीडियो देख लें, उस वीडियो में सिर्फ मैं आपको Meiosis I ही दिखाऊंगी, ठीक है, ठीक है। तो देखते हैं बच्चों, जैसे सेकेंड। तो ये दिखा रहे हैं कि जब जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन चलेगी बच्चों, Meiosis चलेगा, है ना, और Meiosis से ही हमें वेरिएशन मिल रहा है। क्यों वेरिएशन मिल रहा है? क्योंकि अभी हमने पढ़ा था Meiosis में क्रॉसिंग ओवर होती है, है ना। तो ये देखो दिखा रहे हैं कि ये जो मम्मी पापा हैं Cell Division के थ्रू, Cell Division मतलब इनके अंदर Meiosis चल रही है। क्यों? ये जो ऑफस्प्रिंग्स बने हैं they are the result of sexual reproduction only, क्योंकि जो स्पर्म बनेगा पापा से और मम्मी से जो ओवा बनेगा उनके फ्यूजन से जाइगोट बनता है, और zygote can lead to either of the male और फीमेल प्रोजेनी या ऑफस्प्रिंग्स, ठीक है। तो ये दिखा रहे हैं नॉर्मल रिप्रोडक्शन के दौरान जो Cell Division चलती है that can be इधर Meiosis. आगे प्रोसीड करते हैं, ठीक है। देखो क्या लिखा हुआ है, अब मेल और फीमेल को स्पेसिफिकली दिखा रहे हैं कि देखो स्पर्म बनेगा किसके केस में, वो that is sperm formed after meiosis in human male and that is ova haploid cell which is formed in female cell, ठीक है। ये स्पर्मेटोसाइट्स है बच्चों जिसके अंदर स्पर्म बनेगा, ये देखो ब्रीफ में दिखा दिया है कि एक सेल है, दो डॉटर सेल बनाई और दोनों जब गए तो चार हैप्लॉइड सेल बन गया, ठीक है। इसी को हम डिटेल में भी पढ़ेंगे। माइटोसिस में क्या हुआ था, एक ही सेट ऑफ डिवीजन हुआ था और डायरेक्टली हमें दो डॉटर सेल मिल गए थे। यहाँ पर ओवरऑल चार मिलते हैं Meiosis I Meiosis II के बाद। अब हम पढ़ेंगे Meiosis I डिटेल में।
इसमें माइटोसिस में दिखा रहे थे कि डिप्लॉइड सेल ही बनी है और उसमें दिखाएंगे हैप्लॉइड सेल ही बनी है। हाँ, अब देखो ये सीक्वेंस दिखा रहे हैं कि किस तरीके से Meiosis I और 2 खत्म होती है। तो सबसे पहले इंटरफेज शुरू होगा एक CELL CYCLE में, जी वन, जी वन के बाद एस, एस के बाद जी टू, उसके बाद Meiosis I, then cytokinesis, Meiosis II, then cytokinesis. ये देखो इन्होंने इंटरफेज में क्या दिखाया, एस फेज को सीधा, क्योंकि जी वन में क्रोमोसोम रिलेटेड कोई चेंज होता नहीं है, तो इन्होंने सीधा एस दिखाया। और देखो क्या दिखा रहे हैं कि कैसे डीएनए की रेप्लिकेशन हुई। देखो सबके रेप्लिकेटेड धागे आ गए, ठीक है। ये देखो सिस्टर क्रोमेटिड्स बन चुके हैं, प्रॉपरली दिखाई नहीं देता, वो तो हम अपने समझने के लिए इस तरीके से देखते हैं। सेंट्रियोल्स भी डुप्लीकेट कर गए, सेंट्रियोल्स क्या बनाना शुरू कर देंगे, माइक्रोट्यूब्यूल्स। देख लो। अब ये क्या दिखा रहे हैं, ये दिखा रहे हैं कि देखो जब डुप्लीकेशन हुई है, डुप्लीकेशन के बाद ये सिस्टर क्रोमेटिड्स दिखाई दे रहे हैं, बट ये सिस्टर क्रोमेटिड्स प्रॉपरली तुम्हें आगे जाके दिखाई देंगे, वो तुम्हें समझाने के लिए इस वीडियो में दिखा रहे हैं कि एस के बाद होगा क्या। ठीक है बच्चों, आगे प्रोसीड करते हैं। देखो अब सबसे पहले इंटरफेज खत्म, तो हमारी प्रोफेज 1 शुरू होती है, सीक्वेंस पड़ा हुआ था। अब देखो प्रोफेज 1 में क्या होता है बच्चों, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसइंटीग्रेट करेगी बाद में जाकर के। अभी देखो क्या दिखा रहे हैं, प्रोफेज 1 में देखो अपना अपना पार्टनर ढूंढा, इस पार्टनर ढूंढने के फिनोमिना को क्या बोलते हैं, सिनेप्सिस। और सेम सेम होमोलोगस वाले, ये भी मान लो क्रोमोसोम 1 का है, ये भी मान लो क्रोमोसोम 1 का है, सेम सेम जाकर के अपने आप को अलाइन कर लिए, और इस अलाइनमेंट को बोलते हैं सिनेप्सिस। और ये जो स्ट्रक्चर बनता है इसको बोलते हैं बाइवेलेंट, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ये बाइवेलेंट सीधा सीधा टेट्राड में दिखा रहे हैं, क्यों? क्योंकि ये पर्पल भी दो क्रोमेटिड है, पीछे वाला ब्लू भी दो क्रोमेटिड है, तो ओवरऑल कितने हो गए, 4। क्योंकि इन्होंने स्टेजेस डिफाइन नहीं किए, देखो ना इन्होंने लेप्टोटिन दिखाया, ना जाइगोटिन, ना कुछ भी, ये सीधा सीधा बोल रहे हैं कि प्रोफेज 1 में देखो ये सारी कहानी हो रही है, ठीक है। तो प्रोफेज 1 में तो हमने पढ़ा था कि टेट्राड बनते हैं, तो देखो टेट्राड दिखाई दे रहे हैं, सिनेप्सिस भी पढ़ा था हमने। ये देखो बाइवेलेंट है या टेट्राड कह लो। अब देखना ध्यान से, अब ये दिखाएंगे क्रॉसिंग ओवर, एक्सचेंज होगा मटेरियल, पिंक वाला ब्लू के साथ एक्सचेंज करेगा, ये देखो एक्सचेंज हुआ, एक्सचेंज होने के बाद क्या होगा, पर्पल वाले के पास ब्लू का सेगमेंट आ गया और ब्लू वाले के पास पर्पल वाला का सेगमेंट आ गया। अब, अब you can see one more thing, prophase end होने की कगार पर जब होगा तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसइंटीग्रेट कर चुकी है। क्यों? क्योंकि नेक्स्ट स्टेज जो शुरू होगा वो मेटाफेज होगा, और हमें पता है जैसे ही न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसइंटीग्रेट होती है हमारा मेटाफेज शुरू हो जाता है। तो देखो वही चीजें हो रही हैं।
सेंट्रोसोम सेंट्रियोल्स भी पोल्स पर पहुँच रहे हैं प्रोफेज के एंड तक, क्योंकि now they have to change into metaphase ना। प्रो मेटाफेज का मतलब है मेटाफेज से जस्ट पहले। ये देखो क्या हुआ, ये चमकने का मतलब क्या है, स्पिंडल फाइबर की काइनेटोकोर से अटैचमेंट हो गई है। ये देखो, ये दिखा रहे हैं। अब यहाँ पर ये डिफरेंस दिखा रहे हैं कि माइटोसिस में तुम्हें एक ही क्रोमोसोम्स के रिस्पेक्ट में हमने पढ़ा था, वहाँ पर कोई पेयरिंग तो थी नहीं, तो यहाँ पर तुम्हें पेयर्ड स्ट्रक्चर मेटाफेज में दिखाई देंगे। माइटोसिस में पेयर्ड स्ट्रक्चर, माइटोसिस में पेयर्ड स्ट्रक्चर नहीं थे, ठीक है। नेक्स्ट, ये देखो इन्होंने एक्सचेंज किया, मतलब जो सामान एक्सचेंज किया था वो रखा हुआ है, ठीक है। ये देखो, ये दिखा रहे हैं। अब ये देखो मेटाफेज प्लेट पर आ गए। अब यहाँ पर तुम्हें कितनी मेटाफेजिक प्लेट थी, क्योंकि ये ऐसे अरेंज है, दो मेटाफेजिक प्लेट दिखाई देगी। अब क्या होगा, एनाफेज वन, क्रोमैटिड नहीं सेपरेट करेंगे, देखो होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट हो रहा है और अपना अपना गिफ्ट्स लिए हुए हैं। Now they are reaching to the opposite pole. जब ऑपोजिट पोल पर पहुँच जाए दैट मींस टीलोफेज वन। और टीलोफेज के साथ साथ देखो क्या हो रहा है बच्चों, क्रोमोसोम अनकॉइल तो हुए हैं बट बिल्कुल से क्रोमैटिन के फॉर्म में नहीं आए हैं, ठीक है, क्योंकि हमने पढ़ा हुआ था ना, हमने पढ़ा हुआ है कि क्रोमोसोम अनकॉइल होते हैं बट बिल्कुल उस स्टेज तक नहीं पहुँचते जैसा इंटरफेज में होता है। तो देखो यहाँ पे भी ध्यान से देखना बच्चों, यहाँ पे भी अनकॉइलिंग हुई है, देखो अनकॉइलिंग हुई है but not to that stage. और धीरे धीरे देखो साइटोकाइनेसिस भी कर रहा है, फरो बना था, फरो बन गया, सेल टूट गया, and this is how you get two daughter cell after meiosis one, ठीक है। अब ये सेल क्या करेगा यार, इस सेल के पास एक ही सेंट्रोसोम है, उस सेल के पास भी एक ही सेंट्रोसोम है, एक सेंट्रोसोम से ही Meiosis टू तो कर नहीं पाएगा, इसीलिए ये अपनी जाएगा छोटी सी स्टेज में इंटरकाइनेसिस में, जहाँ पर ये अपने आरएनए प्रोटीन जो भी चीजें चाहिए Meiosis टू के लिए उसको बनाएगा, डीएनए नहीं बनाएगा देखो, क्योंकि ऑलरेडी रेप्लिकेशन हो रखी है तो हमें चाहिए नहीं, ठीक है। तो this was all about meiosis one. Next class में हम इसका फर्दर पढ़ेंगे, क्योंकि अभी तो ये सिर्फ Meiosis वन थी बच्चों। नेक्स्ट क्लास जब हम पढ़ेंगे तो हम पढ़ेंगे कि Meiosis टू किस तरीके से कंप्लीट होती है, ठीक है। तो यस बच्चों, this was all about today's lecture, ठीक है। पढ़ करके आना है, है ना, यहाँ तक पढ़ करके आना है बच्चों, क्योंकि इसी का कंटिन्यूएशन है Meiosis टू।
और इम्पॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि तभी ओवरऑल Meiosis खत्म होगी और तभी हम ये वीडियो देख करके पूरी अच्छी तरीके से और समझेंगे। और कल हम करेंगे नेक्स्ट Lecture में बहुत सारे क्वेश्चंस। आज हम क्वेश्चंस इस पे नहीं डिस्कस किए हैं, कल जब मिलेंगे तो Meiosis I के भी क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और Meiosis II के भी डिस्कस करेंगे क्वेश्चंस। और कुछ डीएनए कंटेंट रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं, बहुत सारे बच्चे उसमें फंसते हैं, तो हम उस तरीके के क्वेश्चंस को भी बच्चों डिस्कस करेंगे, ठीक है। सो आई होप सबको अच्छे समझ में आया होगा। थोड़ा सा और, अ, रिवीजन कर लेना, रिवीजन करके जब नेक्स्ट Lecture में आओगे तो आई कैन गारंटी कि आपको पूरा Meiosis अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो नेक्स्ट टर्न पर मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye and take care.